ठीक है, तो आज हम COURT CARD स्टार्ट करने वाले हैं, राइट। इस क्लास के अंदर हम सिर्फ और सिर्फ COURT CARDS के बारे में ही पढ़ेंगे, क्योंकि बेसिकली ज्यादातर एक से दस तक सीरीज में कार्ड्स हमें क्या बोल रहे हैं वो मोस्टली सबको पता ही होता है, राइट। हम कहाँ पर आकर के फंसते हैं जहाँ पे COURT CARDS आ जाते हैं, राइट। तो यहाँ पे समझ नहीं आता भी क्या बोले, अब इसको एक्सप्लेन करेंगे आज की क्लास में। इससे पहले मैं आप लोगों से थोड़े से व्यूज लेना चाहती हूँ, सिर्फ पेज के बारे में बोलेंगे आप लोग। अब मुझे बताइए कि आपको इसके बारे में थोड़ा बहुत कुछ पता है। हाँ जी, स्टार्ट विद नेहा। नेहा पहले आप बोल दो दो तीन लाइन जितना आपको पता है, देन गार्गी आप बोलना, बाकी बाकियों से फिर मैं नेक्स्ट पूछूँगी।
Yes ma'am. So ma'am pages जो हमारे COURT CARDS के होते हैं वो एज अ राजकुमार हम उनको देखते हैं, वो यंगेस्ट होते हैं।
हम्म।
तो these people are immature, they are not able to take decision very mature, maturity के साथ डिसीजंस नहीं लेते हैं। वो कोई काम शुरू तो कर देते हैं बट उसको एंड तक नहीं ले जाते हैं।
हम्म। हम्म।
And they are very much younger और उतना वो ज्यादा दिमाग नहीं लगाते हैं वो। और फिर हम उस हर पेजेस की मेच्योरिटी और जो डिसीजन पावर कम है, फिर हर सूट के साथ हम उसको जोड़ के उसका एलिमेंट के साथ देख के फिर उसको प्रिडिक्ट करते हैं।
राइट, हाँ जी गार्गी।
मैम जो पेजेस होते हैं वो एक तरीके से जैसे मैम ने इन्होंने बताया मैम ने कि वो राजकुमारी होते हैं और पेजेस के साथ असल में ये होता है उनमें अस्थिरता बहुत होती है मैम, वो ना कहीं भी स्टेबिलिटी बहुत लेस होती है। डिसीजन तो वो लेते हैं लेकिन उस पर बिल्कुल भी जैसे कहते हैं ना कायम नहीं रहते। और लेकिन उनमें एनर्जी बहुत ज्यादा होती है, वो यंग पर्सनालिटी को डिपिक्ट करते हैं, यंग व्यक्तित्व को दिखाते हैं, दर्शाते हैं, एक नई उमंग जिंदगी में जीने की, कुछ करने की चाहत उनमें बहुत ज्यादा होती है। तो यहाँ यही मुझे बोलना था मैम, तो इस तरह से मैं पेजेस को देखती हूँ।
ओके, देखो सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि ये जो चार हमारे करैक्टर्स हैं, पेज, स्वॉर्ड, किंग और queen, sorry page, knights and king, king and queens, ये हमारे एक किंगडम से रिलेट करते हैं, है ना। मतलब किंगडम का मतलब ये नहीं है कि हम किसी ऐसे किंगडम की बात करें कहीं पर एग्जिस्ट कर रहा है, ये किंगडम हमारे घर का ही किंगडम है। हम जो फैमिली के अंदर लोग हैं वही ये सारे करैक्टर्स होते हैं। पेजेस होते हैं बच्चे, नाइट्स होते हैं यंग पर्सन, क्वींस होती हैं घर की रानियाँ, मतलब औरतें घर की जो घर की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी संभालती हैं, और राजा होते हैं घर के या मैच्योर पर्सन जो कि पिता हैं और घर का पूरा का- जो है दारमदार उनके कंधों पर रहता है, राइट।
अब जो पेजेस हैं हम उनको बच्चे बोल रहे हैं, इनको ना आप अपने घर के बच्चों के साथ रिलेट कर सकते हो। अब आपके जो बच्चे हैं ना वो इनमें से इस तरह के बच्चे होंगे सारे। किसी का बच्चा तो बहुत जुबान लड़ाने वाला होगा, है ना, वो हर छोटी छोटी बात पे आपसे जुबान लड़ाएँगे। कई बच्चे होंगे वो नेचर से ठंडे होते हैं, है ना, उनको जहाँ पे बोलोगे बैठ जाओ वो बैठ जाएँगे, जहाँ पर बोलोगे ये काम कर लो वो कर लेंगे, मतलब वो आपसे ना ही तो जुबान लड़ाएँगे, बड़े आज्ञाकारी टाइप के बच्चे होते हैं। एक बच्चे होते हैं ये ठंडे होते हैं बच्चे, ये गर्म बच्चे होते हैं। <laughs> गर्म का मतलब ऐसा नहीं है कि वो बाहर से गर्म होते हैं, मतलब उनके अंदर एनर्जी बहुत ज्यादा होती है, है ना। जैसे पूरा दिन घर के अंदर उथल पुथल मचा के रखते हैं, पूरा दिन घर का सामान इधर से उधर, इनके अपने टॉयज हैं तो पता नहीं कौन कौन से कोनों में पड़े होंगे, है ना, ये इस टाइप के बच्चे हैं। अब जो मेरे बच्चे हैं ना वो बेचारे इस टाइप के हैं, पेंटिकल्स वाले, ठंडे स्वभाव के हैं। उनको मैं अभी तो खैर बड़े हो गए हैं तो मैं अ, जब छोटे थे तो मैं कई बार जैसे याद करती हूँ कि वो किस टाइप के <laughs> बच्चे थे, तो वो बड़े शांत स्वभाव के थे। जैसा मैंने उनको बोलना कि हाँ बेटा यहाँ पे खेल लो, वो वहीं बैठ के खेलते रहते थे, बड़े अच्छे से खेल कूल के अपने टॉयज को वहीं पे जहाँ से उठाया था वहीं पे सजा के रख देते थे, है ना, कि मम्मी को प्रॉब्लम ना हो कि बाद में हमारे टॉयज बिखरे पड़े हैं इधर उधर, तो इस टाइप के थे। और ये वाले बच्चे अब हमारे घर में ना मेरे अ, जो कजन ब्रदर है उनका बेटा आता था, वो जब भी आता था ना वो हमारे घर में, मतलब आप सोच लो कि हमारा घर उथल पुथल हो जाता था। मैं तो बल्कि उसकी मदर को बोलती थी ये हमारे घर में आके ये हाल करता है तो ये अपने घर में क्या ही करता होगा। तो ये मतलब हर टाइम एनर्जी, हर टाइम कभी उधर फुदक रहे हैं कभी उधर फुदक रहे हैं, ये राइट, इनका ये काम रहता है। ये बच्चे होते हैं ना ये बड़े सेंसिटिव होते हैं, मतलब आप इनको छोटा सा भी निक्की सी भी कोई डांट लगा दोगे, हल्का सा भी आपने आँखें दिखा दी तो बड़े इमोशनल हो जाते हैं, घबरा जाते हैं, आपसे डर जाते हैं, राइट। तो बड़े सेंसिटिव बच्चे हैं। तो ये हमारे चार तरह के बच्चे हैं। ये जो बच्चा है पेज ऑफ स्वॉर्ड, इस ये डरता नहीं है, राइट, और ना ही ये पेज ऑफ वैंड डरता है। डरता इनमें से सिर्फ यही वाला बच्चा थोड़ा डरता और घबराता है क्योंकि वो इमोशनल है, वो डर जाता है। ये बच्चा आपसे जुबान लड़ाएगा। अब हम इन पेजेस को पढ़ते कैसे हैं? देखो जब आप कार्ड्स निकाल रहे हो हमें ये तो पता चल गया कि ये पेज की एनर्जी आई है, ये बच्चे की एनर्जी है। अगर एक साठ साल के, कई बार आप ये भी बात आपने सुनी होगी ना कि उम्र पचपन की और दिल बचपन का, है ना। तो आप ऐसा समझो कि जो भी इंसान के लिए ये कार्ड्स निकले हैं, अगर वो पचपन और साठ साल का भी है ना, बट उसकी एनर्जी बच्चों वाली है।
समझ रहे हो? उसके काम बच्चों वाले हैं। ये इंसान साठ साल की उम्र में भी आपसे बहस करने वाला इंसान है, ये ठंडा होने वाला इंसान है, ये आपसे अड़चन क्रिएट करेगा, प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, आपसे बहसबाजी करेगा, राइट। अगर ये सपोज एक अस्सी साल का कोई बुजुर्ग आपसे पूछ रहा है और पेज ऑफ वैंड उसकी पर्सनैलिटी में आ गए, हम पर्सनैलिटी की बात कर रहे हैं, कई बार ना लोग पूछते हैं कि मेरे को जानना है ना कि मेरे फादर इन लॉ मेरे बारे में क्या सोच रहे हैं, या वो किस तरह की पर्सनैलिटी है, या हमारे सामने घर में ना एक अंकल रहते हैं, एक बार मेरे पास क्वेश्चन आया था, मैम मेरे सामने ना घर में अंकल है, वो उम्र में तो इतने बड़े हैं, पैंसठ सत्तर साल के, लेकिन वो हमेशा मेरी तरफ देखते ही रहते हैं जब देखो, पता नहीं क्या है उनके मन में, है ना। तो ह- किसी भी तरह का आपके पास क्वेश्चन आ सकता है। तो मैंने जब उनकी पर्सनैलिटी निकाली तो उनकी पेज ऑफ बैंड की एनर्जी आई थी। तो हम समझ सकते हैं कि उस पर्सन के अंदर बच्चे की एनर्जी है, मतलब वो अभी अपने आप को मैच्योर और वो अस्सी लेवल के एज में नहीं समझ रहे, वो समझ रहे हैं कि उनके अंदर उतना ही उत्साह, उतना ही जोश और उतनी ही जवानी है जितनी कि छोटे बच्चों में होती है। समझ रहे हो? यही चीज हम नाइट्स के लिए समझेंगे। क्वीन और किंग को हम बाद में डिस्क्राइब करेंगे, क्योंकि देखो किंग और क्वीन है ना, ये दोनों एक जैसे होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि ये एक अपने मैच्योरिटी लेवल पे आ चुके हैं, है ना, इन्होंने फोर्टी क्रॉस कर लिया है। एक सेकेंड। लेकिन ये वाली एनर्जी है, ये चालीस से छोटे लोग हैं, ये तो है ही बीस बाईस साल के लोग, बच्चे हैं छोटे, और ये थोड़े से उनसे बड़े हैं। अब पच्चीस से लेकर के आप सोच लो चालीस साल तक के जो लोग होते हैं वो नाइट्स होते हैं, उनके अंदर फुल एनर्जी होती है, भरपूर जोश होता है। इसी टाइम के अंदर ये लोग अपना करियर सेट करते हैं, है ना, फैमिली बनाते हैं, अपने आप को सेटल करते हैं, तो यही वो एज है। इसीलिए इन दोनों की एनर्जी आपस में मैच करती है। ये थोड़े से पेजेस से मैच्योर होते हैं, लेकिन जो किंग और क्वीन है ये इनके जैसे नहीं है। समझ रहे हो? ये अपने आप को समझ लो, आपकी आप फोर्टी प्लस हो, आप किस मैच्योरिटी से, है ना, आपके हस्बैंड घर को किस मैच्योरिटी से संभाल रहे हैं, आप किस मैच्योरिटी, तो आप इनका कंपैरिजन नहीं कर सकते, है ना। हम हम अगर सोचे कि हम घर का काम कर, घर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज उठा रहे हैं, तो हम ना कई बार सोचते हैं यार जितना काम ना बीस पच्चीस साल की उम्र में हो होता था ना इतनी जल्दी जल्दी, वो अब नहीं हो रहा है, है ना। तो एक हमारा जो पेस होता है काम करने का वो भी थोड़ा कम हो जाता है इस एज के अंदर, राइट। तो इनको हम एक कैटेगरी में रखेंगे और इन दोनों को हम एक कैटेगरी में रखेंगे। लेकिन इन दोनों में फर्क क्या है कि ये बचकानी हरकतें करते हैं क्योंकि ये बच्चे हैं, राइट। और आप बच्चों से उम्मीद नहीं कर सकते कि वो कोई मैच्योरिटी वाला काम करेंगे, है ना। अब बेशक वो पर्सन जिसका मेरे पास क्वेश्चन आया था, बेशक वो अस्सी साल के पर्सन है, लेकिन अब उनकी हरकतें तो बच्चों वाली हैं ना, कि आप छोटी वो बेट लड़की है, आपकी बेटी की उम्र की है, आप उनको फॉलो कर रहे हो, उनके, है ना, उनके पीछे जा रहे हो, उनसे उनको बात करने की कोशिश, तो ये बचकानी हरकत है, ये कोई मैच्योरिटी वाली हरकत तो है नहीं, राइट। तो जब भी आपके ये पेजेस आपके कार्ड्स आपके रीडिंग्स में आते हैं तो आप सीधा तौर पर ये समझ सकते हो कि एक तो ये बंदे की एनर्जी बच्चों वाली है, सेकेंडली, और हम फिर ये भी देखेंगे कि ये पेज ऑफ स्वॉर्ड है या पेज ऑफ पेंटिकल है या पेज ऑफ वैंड है या कप्स है, ये भी देखेंगे हम। अगर वो कप्स वाला बच्चा की एनर्जी आ गई तो हम सोच लेंगे कि ये इंसान बेशक साठ साल का या पचास का या पैंतालीस का जितने का भी हो गया, लेकिन ना ये अभी भी बच्चों की तरह अंदर से मासूम है, अंदर से अभी भी इसकी फीलिंग्स जो है ना एक छोटे बच्चे की तरह सेंसिटिव है। ये छोटी सी बात पे हर्ट हो जाता है, छोटी सी बात इसको पिंच कर जाती है, राइट। अगर पेज ऑफ वैंड आएगा तो आप समझ लेना कि इसके अंदर बच्चे की एनर्जी है और ये बड़ा एक्टिव है, इसके अंदर पैशन काफी ज्यादा है और ये कोई भी काम, इसको ना डायरेक्शन की जरूरत है, आप समझ सकते हो जैसे अस्सी साल के बंदे को उस टाइम पे डायरेक्शन की जरूरत है। बेशक वो उम्र से अस्सी साल का हो गया, लेकिन स्टिल उसके जो अंदर का बच्चा है ना वो अभी नहीं खोया कहीं पर भी, तो वो पैशन वो एनर्जी अभी अपने साथ लेके घूम रहे हैं। वो शायद अपने आप को शीशे में देख करके कभी ये फील भी नहीं करते होंगे कि भी मैं सेवेंटी फाइव प्लस या मैं एट्टी का हो गया हूँ। उनको ऐसा ही लगता होगा कि भी हाँ अभी तो मैं जवान हूँ, है ना, तो वो वाली फीलिंग रहती है। इसी तरह अगर आपका पेज ऑफ पेंटिकल आता है तो आप समझ सकते हो कि ये इनके अंदर भी बच्चों की एनर्जी है, लेकिन ये बड़े स्टेबल है, इनको किसी काम में जल्दबाजी नहीं पड़ी हुई, इनको पड़ी हुई है जल्दबाजी पेज ऑफ वैंड को। क्यों? क्योंकि एनर्जी है ना अंदर से, एनर्जी अंदर, जैसे हम बोलते हैं ना कि तुम्हारे अंदर क्या कोई कीड़े हैं जो कूद रहे हैं, है ना, तो इनके अंदर वो कुछ अंदर के कीड़े होते हैं जो कूदते रहते हैं, राइट। लेकिन इनके अंदर नहीं, ये बड़े स्टेबल है, लेकिन स्टिल इमेच्योर हैं, इमेच्योरिटी की एनर्जी है। जिस काम को हाथ में लेंगे वो पूरा नहीं करेंगे। ये सभी पेजेस की एनर्जी रहती है, किसी भी रीडिंग में आते हैं ना। अब अगर ये वाला आ गया है पेज ऑफ स्वॉर्ड, तो आप इजीली बंदे को बोल सकते हो कि ऑब्स्टेकल, जहां पे भी स्वॉर्ड्स के कार्ड्स आ गए that means obstacle. कौन सा ऑब्स्टेकल? छोटा ऑब्स्टेकल। दूसरी हम इसको रीडिंग करते, एक तो हमने पढ़ लिया कि वो बच्चों की एनर्जी है, इमेच्योर है। सेकंड हम पेजेस के कार्ड्स को पढ़ेंगे कि ये स्टार्टिंग है किसी चीज की, स्टार्ट हो रही है अभी, क्योंकि वो बच्चा है ना, छोटा है। जैसे बिजनेस है तो बिजनेस की स्टार्टिंग हो रही है, राइट। सपोज बंदा बोलता है कि मेरे को ना अपने बिजनेस के बारे में जानना है और मैं पिछले पाँच साल से बिजनेस कर रहा हूँ। अब उसने बोला तो है कि बिजनेस में पाँच साल से कर रहा हूँ, लेकिन मेरे पास कार्ड आ गया पेज ऑफ कप्स का, है ना। तो हम बोलेंगे कि आप बेशक पाँच साल से बिजनेस कर रहे हो, लेकिन आप कोई अपने बिजनेस को की एक तरह से ना, जो स्टार्टिंग आपकी पाँच साल पहले चल रही थी ना, उसी लेवल पे ही अभी भी आप काम कर रहे हो। आप बढ़े नहीं हो आगे, बड़े नहीं हुए अभी तक आप, आपका बिजनेस बड़ा नहीं हुआ, आपका रिश्ता बड़ा नहीं हुआ, है ना। तो जिस लेवल पर आप पाँच साल पहले थे वहीं पर ही आप आज हो, राइट। क्यों? क्योंकि पेज की एनर्जी है, बच्चा है अभी वो। रिलेशन के लिए क्वेश्चन आ गया कि मेरे पार्टनर मुझसे बात नहीं करते, छोड़ के चले गए हैं, ब्लॉक कर दिया है, पेज ऑफ स्वॉर्ड आ गया सपोज, है ना। तो पहली ही चीज क्या आएगी, आपके रिश्ते के अंदर बचपना है। सेकेंडली ऑब्स्टेकल, आपके रिश्तों में प्रॉब्लम्स चल रही हैं, किस कारण से? कम्युनिकेशन के कारण। क्यों? क्योंकि ये सूट है कम्युनिकेशन का, ठीक है। अगर ये वाला आ जाता है तो प्रॉब्लम आती है इमोशंस के कारण, कि आप बहुत ज्यादा सेंसिटिव हो, दोनों ही जने, आपके रिश्ते में सेंसिटिविटी बहुत ज्यादा है, तो मैच्योरली तो आप चीजों को हैंडल ही नहीं कर रहे हो, तो कहाँ से ही आपके रिश्ते में स्टेबिलिटी आएगी, है ना। अगर पेज ऑफ वैंड आ जाता है तो हम बोलेंगे कि आप जो एनर्जी, फुल ऑफ एनर्जी हो आप अपने पार्टनर के लिए, लेकिन अभी भी आपका रिश्ता, जैसे बोलते हैं ना कि रिश्ते को हम पूछ लेते हैं कितना टाइम से आपका रिश्ता है, तो वो बोलता है कि भी दो साल हो गए हैं। तो हम बोलेंगे कि देखो आपके रिश्ते में जो एंथुजियाज्म, जो एनर्जी, जो अग्रेशन दो साल पहले था ना, वही अभी है। तो वो तो अच्छी बात है एक तरीके से, है ना। रिश्ते में वो पैशन, एंथुजियाज्म आपका ठंडा नहीं हुआ, तो वो अच्छी बात है। अब किसी किसी क्वेश्चन में कोई चीज हमारे लिए अच्छी हो रही है, किसी चीज में बुरी हो रही है, लेकिन अब हम हमको ये जरूर देखना है कि ये क्वेश्चन हमें कितने साल के लोगों ने किया है। अगर यही वाला क्वेश्चन हमें अस्सी साल का पर्सन पूछ रहा है तो फिर उसके लिए तो ठीक नहीं है भी इस टाइप की एनर्जी, है ना। तो हम क्या बोलेंगे कि आपका जो बिहेवियर है वो बचपने वाला है, अभी तक आप मैच्योरिटी आपकी चीजों में नहीं आई। तो जो जोश, जो फुर्तीलापन आप फील कर रहे हो आपके आपके हिसाब से, तो हमें लगता है कि उसमें आपको थोड़ा सा ठहराव चाहिए इस टाइम पर, राइट। तो ठहराव की कमी है। तो पेजेस को हमने कैसे समझा?
कि एक तो वो बच्चे हैं, बचपना करते हैं, सेकेंडली वो चीजों की शुरुआत हो रही है कि जैसे आप उस टाइम में थे वैसे ही आप इस टाइम पे हो। लेकिन सपोज अगर बंदा बोलता है कि नहीं अभी तो मेरा रिश्ता नया स्टार्ट ही हुआ है और हमारे पास पेज का कार्ड आता है, तो हम सीधे तौर पे समझ सकते हैं कि देखो अभी आप, और वो बता भी रहा है कि अभी शुरुआत ही हुई है, तो हम बोलेंगे कि देखो शुरुआत हुई है ना, तो शुरुआत में अब हमें ये पेज क्या बोल रहा है कि आपको किस चीज का ध्यान रखना है। अब आपको ध्यान रखने का बताना है उनको कि आपको आपके रिश्तों में ओवर इमोशनल नहीं होना, ओवर एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी, आपको ज्यादा सेंसिटिव नहीं होना, क्योंकि पेज ऑफ कप क्या है, वो सेंसिटिव है, ठीक है। आप अपने रिश्तों में बढ़िए, पूरी एनर्जी लगाइए, अच्छे से अपने रिश्ते को निभाइए, लेकिन हमें ये डाउट हो रहा है कि आप अपने रिश्ते को पूरा जो है आगे तक नहीं ले जाएँगे। ये कोई भी पेज का कार्ड आता है ना, और अगर रिश्ता स्टार्ट ही हुआ है तो ये पूरा अपने रिश्ते को नहीं निभाते। अब ये मैं ना एक बार एग्जाम्पल अपने क्लासेस में भी देती हूँ कि मेरे पास जो मेरे स्टूडेंट्स हैं, जैसे चले गए हैं कहीं कहीं पर, तो वो मेरे से आज भी कई बार रीडिंग्स लेते हैं फोन कर करके ना। तो मेरे एक क्लाइंट हैं जो स्टूडेंट ही हैं वैसे तो, अब तो क्लाइंट बन चुके हैं। तो उसका ना मेरे पास उसके अंदर जब भी मैं उसके कार्ड्स निकालती हूँ ना, उसका ना पेजेस के कार्ड्स जरूर आते हैं। मतलब उसके अंदर ना बचपना अभी तक नहीं गया, हालाँकि वो अमेरिका में चला गया अब। तो एक बारी उसने मुझसे पूछा, मैम मेरे को ना यहाँ पे एक लड़की मिली है, तो मैं सोच रहा हूँ ना मैं इससे शादी करके ना यहाँ पे सेटल हो जाऊँ, मेरे को पीआर भी मिल जाएगी, मेरा सारा कुछ सारा काम भी सेटल हो जाएगा, राइट। तो मैंने जब उसका कार्ड निकाला तो मेरे को पेज ऑफ वैंड आया। तो मेरे को पेज ऑफ वैंड तो देखो मैं समझ गई कि ये तैयारी तो इसने पूरी कस रखी है, क्योंकि तैयार है वैंड, पूरा एक्शन लेने के लिए तैयार है। जो ये थॉट्स सोच रहा है, ये एम्स, एम उसका क्या था, यहाँ पे पीआर लेना, इस लड़की से शादी करना, है ना। तो तैयार था पूरा, इसीलिए हमारा ये वाले पेज का जो ड्रेसअप है थोड़ा ज्यादा अच्छा दिखा रखा है, क्योंकि ये रेडी हो जाता है एकदम से चीजों, जैसे ही इसके हाथ में अपॉर्चुनिटी आई ये रेडी हो गया। तो मैंने उसको बोला कि देखो आप अभी रेडी तो हो, आप शुरुआत भी कर रहे हो, है ना, सोच भी रहे हो, प्लानिंग्स भी कर रहे हो बहुत सारी कि मैं इस लड़की से शादी करके मैं सेटल हो जाऊँगा, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि आप इस रिश्ते में आगे बढ़ेंगे, आप इस रिश्ते को पीआर तक या शादी तक ले जाएँगे। ये जो जोश है ये बच्चों वाला जोश है, ये जोश आपका टाई टाई फिश हो जाएगा थोड़े से टाइम के बाद। आप सोच लो दो तीन महीने के बाद, चार महीने के बाद, नहीं नहीं मैम ऐसा तो हो ही नहीं सकता, बस यही वो लड़की है जिससे मेरे को शादी करके सेटल होना है, और मैं आपको ना इनविटेशन भेजूंगा, कार्ड भेजूंगा। मैंने कहा भैया मैं तो नहीं आ सकती है ना, मैं नहीं आ सकती हूँ। तो कह रहे नहीं हम इंडिया में आके शादी करेंगे ना, फिर आप आना घर में। मैंने कहा ठीक है तो भेज देना। <laughs> तो चलो निकल जाता है टाइम, निकल जाता है। तो अ, मुझे छह महीने के बाद दोबारा फोन करता है, बोलता है मैम एक ना मेरे कार्ड्स निकालना जरा, ऑस्ट्रेलिया में ना एक लड़की है उसके साथ ना मेरी बात चल रही है। <laughs> मैंने उसको बोला कि तुम्हारी वो यूएसए वाली कहाँ गई, तुम्हें तो उसके साथ शादी करनी थी है ना। तो नहीं नहीं मैम बस उसका तो मैंने ना थोड़ा टाइम हमारा रिलेशनशिप बड़ा अच्छा चला, उसके बाद तो पता नहीं वो तो चेंज ही हो गई। मैंने कहा वो नहीं चेंज हो गई, तुम चेंज हो गए, क्योंकि मेरे को तुम्हारा पेज ऑफ वैंड का कार्ड आया था उस टाइम पर कि तुम तो काफी जोश में हो, लेकिन ये जोश तुम्हारा कुछ टाइम के बाद ढल जाएगा, है ना, क्योंकि बच्चा है ना, बच्चे को देखो एक नया टॉय लाके दोगे आप तो थोड़े टाइम तो वो खेलेगा उसके साथ, है ना, अपने फ्रेंड्स को भी दिखाएगा, कब तक दिखाएगा वो, थोड़े टाइम बाद तो वो ठंडा पड़ने, फिर तो वो टॉय कहीं नजर भी नहीं आता, घर के किसी कोने में पड़ा होता है बेड के नीचे, है ना। तो इस तरह से पेजेस की Energy होती है।
हम्म।
हाँ, जिस भी कार्ड में ये आपकी Energy आएगी पेजेस की रीडिंग्स में आपको बोलना है कि आप बहुत ज्यादा ओवर एम्बिशियस हो इस टाइम पर। अगर यहाँ पे पेज ऑफ कप आता है तो ओवर इमोशनल होकर के आप ये डिसीजन ले रहे हो, लेकिन आप इसमें पूरा इसको पूरा कंटिन्यू नहीं करोगे, इसको बीच मझधार में छोड़ दोगे। अगर पेंटिकल्स का आता है तो आप फोकस तो पूरा बनाए हुए हो, सोच भी रहे हो बड़े ध्यान से, सोच समझ के, अपनी तरफ से आप सोच समझ के स्टेप लेने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन हो सकता है कि आपका इतना ज्यादा सोचना, आपका ठंडापन ही आपके काम को पीछे कर दे कि आप सोचे ही जा रहे हो। आप क्यों? क्योंकि ये अर्दली साइन है ना, ये ठंडा साइन है, इसमें काम जल्दी नहीं। अब ये गर्मजोशी में काम कर रहा है, ये इमोशंस तौर पे कर रहा है, लेकिन ये ठंडे तौर पे काम को शुरू किया है, जैसे इसने धीरे धीरे, इतना धीरे इतना धीरे कि कछुए की चाल पे, है ना। तो कछुए की चाल पे अगर आप बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो तो फिर वो तो आप कंपीट नहीं कर पाओगे, है ना। तो ये आपको अपना थोड़ा बिहेवियर चेंज करना पड़ेगा। ये वाला पेज अगर आ जाता है स्वॉर्ड्स वाला, तो आप बोल सकते हो कि आपके जो कम्युनिकेशन है आपके लोगों के साथ, आपकी अगर प्रॉब्लम, पहली बात है कि ये पेज प्रॉब्लम लेके आता है, पहले तो आप यही समझ लो, है ना, कि प्रॉब्लम क्रिएट करेगा किस कारण से, आपके बोलने के कारण से।
हम्म।
आप अग्रेसिव होकर के कम्युनिकेशन आपका खराब हो जाएगा। और दूसरा हम देख रहे हैं कि पेज इधर उधर भी देख रहा है, तो वो इधर उधर से इंफॉर्मेशन इकट्ठी कर रहा है। तो आप अपने टारगेट्स को फॉलो ना करके आप इधर उधर की बातों में ज्यादा ध्यान दे रहे हो, उस वजह से, और उस वजह से आपकी चीजों में प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। दूसरा, आप कम्युनिकेशन के कारण आपकी प्रॉब्लम आ रही है। तो कोई भी पेज का कार्ड किसी भी रीडिंग में आता है तो हम सीधे तौर पे बोल सकते हैं कि आपका ये काम पूरा नहीं होगा, क्योंकि ये लोग करेंगे ही नहीं, छोड़ देंगे। ये बेचारा इमोशनल होकर के छोड़ देगा, इमोशंस में आकर के कि इसके हिसाब से चीजें नहीं है। छोटा सा किसी ने कुछ बोल दिया ना, जैसे अगर सपोज गवर्नमेंट जॉब के लिए आता है कि बंदा मेरे को गवर्नमेंट जॉब नहीं मिल रही, मैम बताइए मेरे को मिलेगी या नहीं मिलेगी। अब मिलेगी या नहीं मिलेगी में तो वैसे ही ये सारे कार्ड्स येस के कार्ड है क्योंकि पेजेस है, है ना। सिर्फ ये वाला card page of sword no बोलता है, ऑब्स्टेकल क्रिएट करता है। लेकिन हम बोलेंगे कि आप अपनी गवर्नमेंट जॉब को लेकर इमोशनली बहुत ज्यादा सेंसिटिव हो, आपको तो मन के अंदर यही है कि भी कहीं मैं फेल ना हो जाऊं, पता नहीं मैं कर पाऊंगा कि नहीं। आप तो कॉन्फिडेंट ही नहीं हो अपने डिसीजन के साथ कि आपको करना भी है या नहीं करना, है ना। तो इ-, इस कॉन्फिडेंस के साथ तो आप नहीं कर पाओगे, आप उनको बोल सकते हो। हम्म, इनको बोलेंगे कि आप बहुत गर्म जोशी में डिसीजन ले रहे हो, बड़ा तो अभी आपके मन में है कि हाँ मैं कर लूंगा, एग्जाम कर लूंगा, बड़ी तैयारी, लेकिन ये जो जोश है ना इसको बरकरार रखना, अगर कहीं पर आपने इस वैंड को छोड़ दिया, आपका फोकस चला गया, तो फिर नहीं कर पाओगे। इसको बोलेंगे कि आप बस सोचे ही जा रहे हो, इतने ठंडे बस्ते में आपने चीजों को डाल दिया है इतनी धीरे कि हाँ चलो इस बार नहीं हुआ तो अगली बार कर लेंगे, अगली बार नहीं कर, तो भाई इतने ठंडे बस्ते में तो चीजें नहीं होती, है ना। तो थोड़ा सा एक्शन मोड में आना पड़ेगा। हालांकि आपने फोकस पूरा बना रखा है, देखो ये देख तो रहा है पेंटिकल को बड़े ध्यान से, लेकिन क्या है कि इसमें उतनी एनर्जी नहीं है। हम इसीलिए इसके कपड़े भी देखोगे ना तो बड़े डल से कपड़े हमें दिख रहे हैं, सबसे ज्यादा हमें इसके कपड़े ब्राइट दिख रहे हैं पेज ऑफ वैंड के, राइट। और जो पेज ऑफ स्वॉर्ड है ये, ये करेगा लेकिन ये ऑब्स्टेकल आ जाएगी, ये बेचारा करेगा कोशिश लेकिन इसकी अड़चन आएगी, तो अड़चन के बाद होगा, हम ऐसा बोलेंगे, ठीक है। तो I think pages clear हो गए हैं आप सबको, है ना। अलग-अलग रीडिंग्स में आएंगे तो कोई क्वेश्चन पेजेस के लिए तो पूछ सकते हो।
मैम ये जो पे- अच्छा मैम ये जो पेजेस वाला अ, बच्चा है, सॉरी स्वॉर्ड्स वाला जो बच्चा है पेजेस में,
मैम हो गया क्लियर हाँ जी।
हम्म,
तो इसको अ, ये बहसबाजी में आपने बताया ये बहुत आ- बहसबाजी करेगा।
हम्म।
और तो मैम क्या इसको विचार भी मतलब ऊट पटांग ही आते हैं, इसको स्ट्रेस भी रहता है क्या दिमाग में, जैसे कि अ,
हाँ, दिमाग में खलबली चलती है ना इसके, क्योंकि थॉट्स के भी है ना कार्ड्स ये।
जैसे एक क्वेश्चन आया था मैम कि मेरा, अच्छा अच्छा, जैसे इस पे एक क्वेश्चन था कि मेरा बिजनेस क्यों नहीं चल रहा और ये कार्ड निकला उस व्यक्ति का, तो मतलब मैम वो बहसबाजी करता होगा लोगों से, बात को कुछ का कुछ समझना, ये भी हम बोल सकते हैं क्या? आप क्या समझ, हाँ जी।
देखो, हाँ, हम बोलेंगे कि पहली बात यह है कि आपका आपके क्लाइंट्स के साथ कम्युनिकेशन ही अच्छा नहीं है, उसी वजह से ही आपके क्लाइंट्स आपसे बन नहीं पा रहे हैं, राइट।
नहीं है।
तो जो कोई एक बार आपसे सामान लेता होगा वो दोबारा तो आता ही नहीं होगा, है ना।
हम्म, आता ही नहीं है। हाँ जी, हाँ जी।
हाँ, दूसरी,
और तो कम्युनिकेशन खराब होते मैम दिमाग, कोई कम्युनिकेशन इसलिए तो खराब करेगा ना जो गलत सोचेगा, तो मतलब इसकी सोच ही गलत है, आप ये बोलना।
हाँ हाँ, इसकी सोच गलत है, सोच के कारण ये दूसरों को टैकल करने की कोशिश करता, हो सकता है ये झूठ भी बोलता होगा, है ना।
ओके ओके
और दूसरा, ये मैच्योरिटी से तो बिजनेस ही नहीं कर रहा। अब बिजनेस जब से कर रहा है ना, जब से इसने बिजनेस शुरू किया है, जो शुरू में चाहे वो दस साल पहले किया हो, आज भी इसका बच्चों वाला बिहेव है अपने बिजनेस के अंदर।
हाँ हाँ, वो तो है ही नहीं। हम्म,
वो ऐसा है जैसे दस साल पहले शुरू किया था उसी लेवल पर आज है।
ठीक,
ये आप समझ, ये आप डायरेक्टली बोल सकते हो, कोई भी आता है ना क्लाइंट, बिजनेस मेरा इतना पुराना है, तो सीधा पेज का कार्ड आ गया ना, सीधा बोल दो कि जिस लेवल पर इतने साल पहले थे उसी लेवल पर ही आ जाओ।
ठीक है मैम। हम्म। जी जी ठीक है मैम, ठीक, thank you.
ठीक है।
मैम,
जी धन्यवाद। हम्म।
हाँ जी।
मैम सपोज कोई पूछता है कि सामने वाले की फीलिंग्स क्या है एट प्रेजेंट मेरी तरफ, तो उसके लिए क्या हम अ, बताएँगे उनको?
हम्म। देखो, फीलिंग्स के लिए तो वैसे मेरी एक पीडीएफ है, आप वो ले लेना, उसमें सारा क्लियरली लिखा हुआ है मैंने सारा कि ये फील करते हैं, ये फील करते हैं।
हम्म, ओके।
लेकिन अगर आप यहाँ पर पूछ रहे हो ओनली पेजेस के लिए क्या फील करते हैं, आपके पार्टनर आपके लिए उनके दिमाग के अंदर बहुत विचार उबड़ खाबड़ है, मतलब कोई क्लियर विचार नहीं है उनके दिल में।
हाँ।
और दूसरा, वो बड़ी बहस करते हैं आपसे, है ना, तो आपके साथ हाँ वो फील करते हैं।
हम्म।
और दूसरी चीज ना, आपको ये भी ध्यान रखनी होती है जब हम स्पेशली फीलिंग्स के कार्ड निकालते हैं ना, तो मेरे पार्टनर मेरे बारे में क्या फील करते हैं, तो ये कार्ड आपके लिए निकला है। This is you in this card. यहाँ पे पार्टनर नहीं है, इस चीज का ध्यान रखना है आपको,
ओके.
है ना।
Yes ma'am. हम्म।
और यहाँ पे ना हम दो कार्ड निकालते हैं, जब भी आपको राइडर वेट से फीलिंग्स निकालनी है आप दो कार्ड निकाल लो। एक कार्ड निकालेंगे कि मेरे पार्टनर के म-, की एनर्जी क्या है मेरे लिए, सेकेंडली वो मेरे बारे में क्या फील करते हैं। तो जो आप मेरे बारे में फील करते हैं निकालोगे तो फिर ये वाला कार्ड पेज ऑफ स्वॉर्ड बताएगा कि ये आप हो, कि आपके अंदर बचपना है, आप बहुत ज्यादा दिमाग चलाते हो, आप बहुत ज्यादा इधर उधर की बातों में ध्यान रखते हो, इधर उधर से इंफॉर्मेशन इकट्ठी करते रहते हो उनके बारे में, बड़ा उनके साथ कम्युनिकेशन आपका खराब है।
ओके।
तो ये पार्टनर आपके बारे में ये फील करते हैं कि आपके अंदर तो हद से ज्यादा बचपना है।
ओके।
ठीक है। अगर पेज ऑफ पेंटिकल आता है तो मेरे पार्टनर ये सोचते हैं कि मैं बाय नेचर बड़ी ठंडी सी स्वभाव की हूँ, है ना, एक चीज के ऊपर फोकस तो बनाती हूँ लेकिन उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लेती, सोचती रहती हूँ, सिर्फ बातें करती रहती हूँ, एक्शन वाला मेरा कोई काम नहीं है। तो मेरे अंदर मेरे पार्टनर सोचते हैं कि बड़ा इसके अंदर बचपना सा है, मतलब ये बड़े ठंडे स्वभाव वाला बच्चा है, इस तरह का फील करते हैं। अगर ये आता है पेज ऑफ वैंड्स, तो मेरे पार्टनर सोचते हैं कि भी मैं बड़ी गर्म जोश में, बड़ी एंथुजियास्टिक हूँ, बड़े एक्शन लेने के तैयार रहते, मैं बस वो आपको बोलेंगे ही कि हाँ भी कल शायद हम मिलेंगे, तो आप तैयार होके बैठ जाते हो, चाहे पार्टनर का प्रोग्राम बने ना बने आने के लिए, आप पहले से तैयारी कस के कि चलो भी आज तो मिलना है, है ना। इस तरह से आप एक्शन ओरिएंटेड हो। वो सोचते हैं कि आप बड़े क्विक हो अपने एक्शंस में, राइट।
ओके।
ये अगर आता है तो मेरे पार्टनर सोचते हैं मैं बड़ी इमोशनल हूँ, इम्बैलेंस्ड हूँ, मैं अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सकती, अपने इमोशंस को मैं बैलेंस नहीं कर सकती, मैं हमेशा डुअल माइंडेड रहती हूँ और बड़ी सेंसिटिव हूँ। अगर वो कुछ बोल देते हैं छोटा मोटा तो मैं दिल पे ले लेती हूँ, ऐसा सोचते हैं।
हम्म।
तो यहाँ पे हम दो कार्ड्स निकालते हैं, हमेशा याद रखना, अगर कोई आपके पास फीलिंग का क्वेश्चन लेके आता है कि मेरे पार्टनर मेरे बारे में क्या फील करते हैं, एक कार्ड हम कि वो मेरे बारे में क्या फील करते हैं, मैं हूँ इस कार्ड के अंदर। दूसरा कार्ड मेरे पार्टनर की एनर्जी, क्योंकि हमें उनकी भी तो एनर्जी पता लगनी चाहिए ना कि उनकी एनर्जीज क्या है।
हम्म।
तो दूसरी एनर्जी मैंने निकाली अपने पार्टनर की। सपोज उनके लिए आ गया पेज ऑफ स्वॉर्ड, है ना, तो वो अपने अंदर से काफी ज्यादा एक हर्डल्स फील कर रहे हैं अपने रिलेशनशिप में कम्युनिकेशन को लेकर के। वो ऐसा फील कर रहे हैं कि हमारे रिश्ते के अंदर बहसबाजी बहुत होती है। वो ऐसा फील करते, वो फील करते, मतलब यहाँ पे वो ये नहीं सोच रहे कि ये आप हो, वो ऐसा सोच रहे कि हमारे रिश्ते में ऐसा चल रहा है। समझ रहे हो मेरा पॉइंट, है ना? हमारे रिश्ते में ना कम्युनिकेशन अच्छा नहीं है, उनकी एनर्जी इस टाइम पे ऐसी है।
ओके। ओके, तो मैम जो पहला कार्ड निकलेगा वो हमारी फीलिंग रिफ्लेक्ट करेगा, उस कार्ड से हम सामने वाला हमारे लिए क्या सोच रहा है जस्ट उस पे रिफ्लेक्शन जाएगा। और सेकंड पार्टनर हमारे रिलेशनशिप को लेके क्या सोच रहा है वो शो करेगा।
हाँ, दो, आपको दो ही कार्ड्स निकालने हैं, एक आपके पार्टनर की एनर्जी, एक वो आपके लिए क्या फील करते हैं, मतलब आप होगे उस कार्ड के अंदर।
हम्म।
कोई बात नहीं, जब हम स्प्रेड्स लगाएँगे ना उसमें ये वाला एक बारी करवा दूँगी स्प्रेड्स में।
हम्म, जी मैम।
चलिए नाइट्स पे आ जाते हैं। नाइट्स को बताइए कौन बोलेगा? आ, रेखा आप बोलेंगे नाइट्स?
नाइट के हाँ, ये मिड एज पर्सन होते हैं।
और अ, उनकी एनर्जी फास्ट रहती है, फास्टेस्ट एनर्जी
ओके रितिका आप बताओ।
यस मैम, नाइट्स में ये किंग ऑफ पेंटिकल्स, तो इसमें जो
नाइट ऑफ पेंटिकल्स।
सॉरी मैम, हाँ, वो एक्शन तो करना चाहता है बट उसको थॉट्स जो है वो उसी के अंदर उलझ के रह जाता है, जिसकी वजह से वो एक्शन में होता है लेकिन आगे स्टेप नहीं कर जाता है। तो ये एनर्जी को शो करता है मैम।
आपका ना आई थिंक नेट काफी आवाज नहीं आ रही है हमें ना।
आवाज मैम मैं बताऊँ?
मैम
हाँ जी,
की शो है मैम।
चलिए नेहा आप बता दो।
मैम नाइट अभी जो हमारे COURT CARDS है, पेज एक मैसेज मैसेज लेके आता है, उस मैसेज पे जो एक्शन लेता है वो नाइट्स एक्शन लेते हैं। तो जो नाइट्स होते हैं बहुत ज्यादा एनर्जेटिक होते हैं, फोकस रहते हैं, और फिर उस सूट से हम उनको उनकी पर्सनालिटी को रिफ्लेक्ट करते हैं।
हम्म। हम्म।
मैं, मैं- मतलब they are action oriented person.
हम्म। अब हमने पेजेस को कि मैसेज लेके आते हैं ऐसा क्यों बोला? जैसे मैंने अभी बोला था कि एक बिगिनिंग हो रही है आपकी, है ना, नई चीज की शुरुआत हो रही है। तो नई चीज की शुरुआत का मैसेज आपको पेंटिकल्स देते हैं। जैसे हम सूट है ना, तो आप बता सकते हो इसके अंदर ये चीज भी कि आप एक नई चीज की शुरुआत हो रही है, किस चीज की? स्टेबिलिटी की शुरुआत हो रही है, है ना, एक एक्शन की शुरुआत हो रही है, या इमोशनल चीजों की शुरुआत हो रही है, या फिर कम्युनिकेशन की शुरुआत हो रही है। ये एक पेज का एक अलग एस्पेक्ट है। हम अलग अलग एस्पेक्ट्स में पढ़ रहे हैं कि जहाँ पर पेजेस बच्चे हैं, राइट, इमेच्योर है, चीजों को पूरे नहीं करते, और एक चीज की बिगिनिंग हो रही है ना, स्टार्टिंग हो रही है, उसी को ही आप बोल रहे हो कि वो एक नया मैसेज लेके आ रहे हैं, है ना। अब वो अभी आपने बोला कि मैसेज के ऊपर जो वर्क करता है वो नाइट होता है, राइट। अब मैसेज के ऊपर नाइट ही क्यों काम करता है? वो राजा और रानी क्यों नहीं काम कर सकते उसके ऊपर? वो उसको हम इसलिए बोलते हैं क्योंकि बच्चे से जो अगली स्टेज होती है ना, वो नाइट्स की ही होती है। आपको किंग और क्वीन तक पहुँचने के लिए पेज और नाइट की स्टेज से गुजरना होगा। जब आप बच्चे होगे तभी तो आप चालीस साल के होगे ना, आप डायरेक्ट पैदा होकर के तो डायरेक्ट चालीस के नहीं हो सकते।
है ना, उसके बाद ही आप राजा बनोगे। तो सबसे पहली स्टेज क्या होती है? बिगनिंग, मतलब बच्चा। उसके बाद हमारी दूसरी स्टेज आती है नाइट्स की, और हम सब लोग अभी चलो कोई थर्टीज की रेंज में होगा, कोई फोर्टीज, जैसे हम, मैं अभी फोर्टीज में हूँ तो मैं नाइट वाली स्टेज को कब पार कर चुकी हूँ। अब मैं किस स्टेज पे हूँ? मैं क्वीन वाली स्टेज पे हूँ, राइट। जब मैं फिफ्टी क्रॉस कर जाऊंगी तो मैं किंग वाली, इससे भी ज्यादा मेरे पास मैच्योरिटी आ जाएगी, तो मैं कोई गलती का मेरे पास कोई आशंका नहीं रहेगी। ये हंड्रेड परसेंट मैच्योरिटी और हंड्रेड परसेंट काम करने वाले लोग हैं। रानियां गलतियां करती हैं, राजा बहुत कम गलती करते हैं। बच्चे तो हैं ही गलतियों के पुतले, और नाइट्स भी, ठीक है, नाइट्स भी गलतियां करते हैं ना, क्योंकि वो भी यंग है और यंग लोग ही गलतियां करते हैं।
हम्म।
अब हम जो हमारे ये नाइट्स हैं, हम देखेंगे कि ये किस किस डायरेक्शन में जा रहे हैं। अब नॉर्मली हम टैरो सीखते हैं ना, तो हम डायरेक्शंस नहीं सीखते। शायद जो भी रीडर्स पढ़ाते हैं, मेरे को नहीं लगता है कि कोई भी डायरेक्शंस को बता रहा है कि आपका नाइट का घोड़ा किस डायरेक्शन में जा रहा है, लेकिन this is also a part of tarot, right. मैं अपने कोर्स में जैसे बताती हूँ कि आपका घोड़ा किस डायरेक्शन में जा रहा है, आपके करेक्टर्स जो हैं वो आपके करेक्टर्स खड़े हैं या बैठे हैं, आपके जो सारे करेक्टर्स हैं ना उनकी पोजीशन भी मैटर करती है। आपको शायद ये नहीं पता होगा आज तक ये बात, राइट।
Yes ma'am.
जैसे एक करेक्टर आपका मैजिशियन है, वो सीधा खड़ा है, राइट। फूल पास्ट की डायरेक्शन में खड़ा है, हर्मिट पास्ट में खड़ा है, राइट। फ्यूचर की तरफ मुंह करके भी हमारे कई करेक्टर्स हैं, जैसे नाइट ऑफ पेंटिकल्स हैं। किंग्स में हम देखेंगे king of wand, queen of wand है, ये फ्यूचर की तरफ मुंह किया हुआ है इसने राइट साइड में। स्वॉर्ड ने भी फ्यूचर में, इन दोनों ने पास्ट की तरफ मुंह कर रखे। तो ये क्यों कर रखा है? अब जिसने कार्ड्स बनाए थे उसने सभी रानियों को एक डायरेक्शन में क्यों नहीं दिखाया, है ना। अब ये सारे राजा हैं, सभी राजाओं में किंग ऑफ वैंड्स को ही लेफ्ट साइड में मुंह किए हुए क्यों दिखाया गया है, राइट। अब इसको एकदम सीधा बैठा हुआ क्यों क्यों ये भी सिग्निफाई करते हैं कुछ, राइट। अब हम देख रहे हैं हमारा जो नाइट्स हैं, ये सबसे पहली बात है कि ये यंग लोग हैं, जैसे मैंने बोला बीस से लेकर के आप पैंतीस से चालीस तक बता, क्योंकि चालीस साल तक लोग फुल ऑफ पैशन होते हैं। यही वो बीस साल होते हैं लाइफ के जब आप अपने आप को जिंदगी में सेटल करते हैं, शादी करते हैं, राइट। आप अपने आप को एक अ, अपना करियर सेट करते हैं, फोकस होते हैं। इसीलिए ये जो नाइट्स है ये सबसे ज्यादा यंग और एनर्जेटिक लोगों को बोला जाता है। अब इनमें डिफरेंस क्या है? जैसे मैंने अभी अभी बोला कि जो पेंटिकल्स का आपका पेज है वो बेचारा स्लो है, इसीलिए हम देखेंगे कि पेंटिकल का बच्चा स्लो है तो उसका जो नाइट है वो भी हमें एकदम से स्लो दिखा रखा है। स्लो इन द सेंस वो एकदम खड़ा ही है बेचारा, उसका घोड़ा ही नहीं चल रहा। अब नाइट्स जो है ना ये खुद कुछ नहीं कर रहे हैं, सब कुछ क्या कर रहे हैं इनके घोड़े। देखो घोड़े के ऊपर नाइट बैठा है तो घोड़ा जितनी तेजी से दौड़ेगा नाइट उतनी जल्दी अपने मिशन को कंप्लीट करेगा, है ना। घोड़ा धीरे चल रहा है तो नाइट भी धीरे, नाइट का जो काम है वो धीरे हो जाएगा, है ना। अगर नाइट घोड़ा फास्ट चल रहा है तो नाइट में भी उतनी तेजी आ जाएगी, है ना। अब यहाँ पे दो चीजें होती हैं कि एक तो नाइट अपने घोड़े को तेज कर रहा है या नाइट का घोड़ा तेज दौड़ रहा है। अब आप इसको जैसे भी समझो, पर हम पढ़ेंगे इसको घोड़े को कि वो किस स्पेस से चल रहे हैं, किस स्पीड में चल रहे हैं, क्या वो खड़े हैं, क्या वो दौड़ रहे हैं, या फिर वो चल रहे हैं, या फिर रुक गए हैं। पेंटिकल्स के नाइट का घोड़ा एकदम से खड़ा है, कप्स के नाइट का घोड़ा चलना स्टार्ट हो गया है, अभी उसने एक पैर उठाया है। नाइट ऑफ स्वॉर्ड का घोड़ा बहुत ही ज्यादा तेजी से दौड़ रहा है। नाइट ऑफ वैंड का घोड़ा चलते चलते रुक गया है, देख रहे हैं ना। तो इसने अभी चल रहा था एकदम से, ये घोड़े की पोजीशन तब होती है जब घोड़ा चलने से मना कर दे। जब आप अगर कोई घुड़सवार है और वो अपने घोड़े को चलाने की कोशिश करो, घोड़ा एक ही जगह पर टांगे उठाए जा रहा है, मतलब वो आगे नहीं बढ़ रहा। तो ये दो तरीके से होता है कि एक तो वो आगे ही नहीं बढ़ रहा, चल ही नहीं रहा, या फिर चलते चलते एकदम रुक गया है, है ना। और उसने ऐसा कुछ सामने देख लिया कि वो एकदम से रुक गया। अब हम इनको एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहली चीज जो सारे के सारे रीडर्स पढ़ाते हैं कि नाइट्स जो है ना बड़े फोकस्ड हैं। इसको जो एक्सप्लेन किया जाता है उसको यही एक्सप्लेन किया जाता है कि ये नाइट ऑफ पेंटिकल है, नाइट ऑफ कप है, तो ये बड़े फोकस्ड हैं, ये बड़े तेज।
जी मैम, मैंने भी यही पढ़ा था कि बड़े फोकस्ड हैं, सुपर रिस्पॉन्सिबल हैं ये।
हाँ, ये पूरी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से काम करेंगे, ये यंग लोग हैं, ये बड़े पैशनेट हैं, है ना।
हाँ जी जी सही।
तो सभी नाइट्स को यस बोला जाता है। क्यों? क्योंकि वो यंग एनर्जी वो काम करेंगे ही, है ना। लेकिन सभी नाइट्स यस नहीं बोलते, पहली चीज तो ये है। अब वो यस क्यों नहीं बोलते?
हम्म।
देखो यहाँ पर दो हमारे जो नाइट्स है ना वो पास्ट की तरफ भाग रहे हैं।
नाइट ऑफ वैंड और नाइट ऑफ स्वॉर्ड, मतलब इन नाइट्स की डायरेक्शन ही गलत है, ये सही दिशा में ही काम नहीं कर रहे, समझ रहे हो? ये दो सही दिशा में काम कर रहे हैं, लेकिन उसके अंदर भी सिर्फ नाइट ऑफ कप का घोड़ा है जो चल रहा है, इसका तो बेचारे का खड़ा ही है, इसका तो चल ही नहीं रहा, है ना।
हम्म।
अब आपको ये रीडिंग्स में कैसे पढ़ना होता है? सपोज किसी ने बोला कि मेरे को अपने बिजनेस के बारे में जानना है या रिलेशन के बारे में जानना है, यही चार पांच क्वेश्चंस होते हैं ना। बीवी छोड़ के चली गई, पार्टनर ने ब्लॉक कर दिया, अनब्लॉक नहीं कर रहे हैं, या मेरी जॉब नहीं लग रही है, है ना, बिजनेस नहीं चल रहा, यही पांच छह क्वेश्चंस होते हैं। अब डिपेंड करता है कि क्वेश्चन कौन सा। तो जो भी क्वेश्चन आएगा हम बोलेंगे, अगर नाइट ऑफ पेंटिकल्स आ गया है कि आप काफी फोकस्ड हो, नाइट ने ना बड़े ध्यान से पेंटिकल को हाथ में पकड़ा हुआ है, उसने अपना टारगेट बनाया हुआ है, वो उसको अचीव करना चाहता है, लेकिन वो कर नहीं पा रहा। क्यों? क्योंकि जिस चीज के ऊपर वो बैठा है, जो सिचुएशन है अभी उसकी प्रेजेंट में, तो उसका घोड़ा क्या है, उसकी सिचुएशन। तो सिचुएशन तो उसके साथ ही नहीं दे रही। अब बेशक आप जितनी मर्जी तैयारी करके रखो, भी मेरे को तो दिल्ली जाना है, मेरी ट्रेन है, मेरे को दिल्ली जाना है, आप तैयार होके बैठे हो, सामान वामान बांध के बैठे हो, पता चला कि गाड़ी कैंसिल हो गई, तो क्या करोगे? चले जाओगे? नहीं जा पाओगे ना। अब आप तो तैयार हो, गाड़ी नहीं आई तो उसमें आपकी गलती थोड़ी ना है, गलती किसकी है, गाड़ी की है कि नहीं आई। या फिर हम बोलते हैं कि आज का तो दिन ही खराब है, है ना, आज तो कोई काम ही नहीं बन रहा, घर से निकले थे सोच करके कि ये काम पूरा करके आएंगे, लेकिन अगर जहां पे पहुंचे, जिस बंदे से मिलने गए थे वो बंदा आज छुट्टी पे है, तो काम नहीं में बना। तो यहाँ पे नाइट की कोई गलती नहीं है, नाइट पूरा तैयार है, लेकिन इन्वायरमेंट भी पीछे पूरा ठीक है, लेकिन उसका टाइम सही नहीं है, उसकी सिचुएशन सही नहीं है। वो नाइट सही डायरेक्शन में भी जा रहा है, वो सही दिशा में जा रहा है। क्यों? क्योंकि देखो, अगर आप सिर्फ पास्ट की तरफ मुंह करके खड़े रहोगे, पास्ट की तरफ बात सोच करके आगे बढ़ने की कोशिश, तो आप गलत दिशा में जाओगे, है ना। अगर सबसे पहली जरूरी चीज क्या है कि अगर आपको फ्यूचर के अंदर सक्सेस हासिल करनी है तो सबसे पहली चीज है कि आपको सही डायरेक्शन मिलनी चाहिए। लोग सक्सेस क्यों नहीं होते हैं, सक्सेसफुल क्यों नहीं होते, वो क्यों? उनके पास किसी चीज की कमी हो जाती है, या तो उनके पास रिसोर्सेज की कमी हो जाती है। कई बार क्या होता है कि आपके पास रिसोर्सेज भी हैं, पैसा भी है, आपने फीस भी लगाई है, सब कुछ लगाया है, आपको टीचर सही नहीं मिला, आपने सारा पैसा वेस्ट कर दिया। आप जहाँ पर थे आप वहीं पे ही खड़े हो, है ना। तो आप में कुछ भी प्रोग्रेशन नहीं हुआ, राइट। तो ये नाइट ऑफ पेंटिकल्स जो है इस तरह का सिचुएशन दिखा रहा है, जहाँ पर फिर हम बाद में पता है क्या बोलते हैं, जैसे आपने बड़ी तैयारी कर रखी थी किसी काम के लिए, आपने पैसा इकट्ठा किया, लेकिन आपका वो काम बना नहीं, आप ऑफिसर को पैसा भी दे करके आ गए, लेकिन स्टिल आपका काम नहीं बना। आप फिर बाद में सोचते, फिर आप उसको उसके पीछे गेड़े मार रहे हो कि पैसे वापस आ जाएं मेरे, किसी तरीके से काम तो हुआ नहीं है ना, तो पैसा भी वापस नहीं आया और आ, काम भी नहीं बना। तो एंड में हम पता है क्या बोलते हैं, यार किस्मत ही खराब थी, है ना। तो किस्मत खराब क्यों थी? क्योंकि डायरेक्शन हमें सही नहीं मिली, हमें किसी ने सही गाइड नहीं किया कि आपको इस बंदे से, इस ऑफिसर से काम ना करा करके इससे करना चाहिए था, या आपको ये तरीका अपनाना चाहिए था, तो आपका काम हो जाता, राइट। तो सबसे पहले तो हम डायरेक्शन देखेंगे अपने नाइट्स की कि उनकी डायरेक्शन क्या है, राइट। ये वाला नाइट पेंटिकल्स ये पूरा फोकस्ड है, इसकी डायरेक्शन सही है। प्रॉब्लम ये है कि इसका टाइम साथ नहीं दे रहा। अब टाइम साथ नहीं दे रहा तो इसीलिए बाय नेचर वो स्लो हो गया है। अब अगर ये कार्ड आपका बिजनेस में आता है तो हम देखते हैं स्टक एनर्जी। अगर कोई बोले कि क्या मेरा काम हो जाएगा, तो नाइट ऑफ पेंटिकल आया तो आंसर is no. अब शायद आपने यस पढ़ा होगा, मेरे को नहीं पता।
Yes ma'am.
No, answer is no. क्यों? घोड़ा काल, यार घोड़ा बेचारा बीमार है, काला है, उसके ऊपर आप बैठे हुए तो बेचारा चल ही नहीं रहा, तो आप काम कराओगे जाके? नहीं कर सकते ना। आप जितने मर्जी तैयारी कसी हुई है, आपका बेचारा जो काम करने वाला, जो आपकी सिचुएशन है, जो लोग है, वही आपका साथ नहीं दे रहे, आपका काम ही नहीं होगा, है ना।
हाँ मैम।
तो काम नहीं होगा। यस नो की रीडिंग में हम इसको नो बोलेंगे। सेकेंडली वो पेंटिकल्स का कार्ड है तो बिल्कुल ही नहीं होगा। Pentacles is a stuck energy. तो एक तो पेंटिकल, ऊपर से काला घोड़ा, राइट। सारे के सारे पेंटिकल्स के कार्ड स्टक एनर्जी होते हैं, लेकिन जब पेंटिकल्स के कार्ड नेगेटिव हो जाएं तो वो और ज्यादा कार्ड नेगेटिव एनर्जी बताते हैं। तो इस बंदे का काम नहीं होगा, चाहिए जितनी मर्जी तैयारी कर ले, जितनी मर्जी ये तैयारी कर ले, अगर ये गवर्नमेंट जॉब के लिए आया तो नहीं लगेगी। अगर ये रिश्तों के लिए आया, मेरा पार्टनर ने मेरे को ब्लॉक कर रखा है, तो नहीं करेगा अनब्लॉक।
अगर ये शादी के लिए आया कि भी हम शादी लड़की देख रखी है बस अब हमारा फाइनल, तो नहीं होगा फाइनल, कुछ अड़चन आ जाएगी, काम नहीं होगा, राइट। तो हर चीज के लिए हम क्या बोलेंगे, काम नहीं होगा। समझ रहे हो क्यों? क्योंकि एनर्जी स्टक है। काला घोड़ा एनर्जी स्टक दिखा रहा है यहाँ पे। आ, इसी तरह, हाँ जी,
मैम हमने तो बोला था एक्शन, एक्शन नहीं लेते, एक्शन नहीं लेते हैं इसको बोला।
एक्शन,
एक्शन, एक्शन लेना चाहिए।
एक्शन बेचारा क्या करेगा, एक्शन लेने के लिए तो तैयार है, वो तो तैयार ही है, उसके कपड़े तो काले नहीं दिख रहे ना हमें, वो तो तैयार है एक्शन लेने के लिए।
यस।
लेकिन भैया आप ये सोचो ना, आप तैयार हो घर से निकलने के लिए, काम करने के लिए, है ना, पति ने डांट दिया, सास ने मना कर दिया, आप निकल पाओगे घर से? नहीं निकल पाओगे। आप तो तैयार हो, आप तो बोलोगे फ्रेंड को मैं तो यार तैयार थी, मूवी देखने जाना था, पति ने मना कर दिया, अब क्या करूँ, है ना। तो ये वो सिचुएशन है जहाँ पर आप रेडी हो चीजों को करने के लिए, लेकिन माहौल आपका साथ नहीं दे रहा, सिचुएशन आपका साथ नहीं दे रही, तो आपका काम नहीं होगा। आपने यूपीएससी की तैयारी फुल तैयारी कर रखी है, राइट, लेकिन आपका टाइम ही खराब चल रहा तो आप क्लियर ही नहीं कर पाओगे। आपका एग्जाम बड़ा अच्छा हो गया लेकिन स्टिल ग्रेड्स नहीं आए, क्यों? क्योंकि किस्मत में ही नहीं था। बाद में हम बोलते हैं ना कि किस्मत में ही नहीं था। हम्म,
यस।
ठीक है। तो ये वो सिचुएशन होती है जब आप रेडी हो चीजों को करने के लिए लेकिन स्टिल चीजें नहीं हो रही हैं, तो इसका मतलब अभी इन्वायरमेंट, अभी माहौल, अभी किस्मत साथ नहीं दे रही और अब वेट करना पड़ेगा। इसको बोलेंगे देखो आप ना काम नहीं बन रहे हैं तो इस चीज से निराश नहीं होना। क्यों? क्योंकि आपने अपना फोकस नहीं गंवाना, आपने ये तैयारी नहीं छोड़नी। आप तैयारी करते रहो, कोई नहीं, आज काम नहीं बना कल बन जाएगा। तो तैयारी रखना। और दूसरा पेंटिकल्स का कार्ड है तो स्लो मोशन पर ही काम होगा, ठीक है, स्लो मोशन पे होगा, ये भी आप बोल सकते हो। जैसे किसी ने बोला कि मेरा को, हमें घर लेना है, हमें घर ही नहीं मिल रहा किराए का, या हमारा घर है, प्रॉपर्टी है, हम बेचना चाहते हैं, बिक ही नहीं रही है, और आप ये नाइट ऑफ पेंटिकल्स निकाल दिया आपने, है ना, तो हम क्या बोलेंगे कि देखो आप तो बेचना चाह रहे हो, आप तो काफी सारे शायद क्लाइंट्स को दिखा भी रहे होगे, है ना। अगर आप घर लेना चाहते हो तो आप हर, मुझे लगता है कि हर चौथे दिन कोई घर देखने जा रहे होगे, लेकिन बात ही नहीं बन रही है कुछ भी, है ना। क्यों? क्योंकि अभी आपका सा, सारी चीजें स्लो मोशन पे पड़ी हुई हैं, क्योंकि अभी आपका वक्त साथ नहीं दे रहा।
मैम,
हाँ जी।
मैम
मैम सपोज मुझे मैं मुझे रेंट पे लेना है वो घर, और ये नाइट ऑफ पेंटिकल्स आएगा तो ये नो हो जाएगा ना, नहीं मुझे वो घर नहीं लेना चाहिए।
हम्म। नहीं, ऐसा नहीं होगा कि नहीं लेना चाहिए। अगर आप ऐसा पूछोगे कि क्या मुझे वो घर लेना चाहिए, तब आता है तो फिर नो बोलेंगे।
हम्म।
अगर हम बोलते हैं कि क्या मुझे वो घर मिल जाएगा, मैं देखने जा रही हूँ कल एक घर, हमें किसी ने बताया, तो क्या हमें वो मिल जाएगी वो property, knight of pentacle is no, नहीं मिलेगी।
नो। हम्म। Yes ma'am.
ठीक है। नाइट ऑफ कप चल पड़ा है, अभी तक जो रुका हुआ था वो चल पड़ा है, अब आपके काम हो जाएँगे।
हम्म।
ये यस का कार्ड है, आप फोकस्ड हो अपनी चीजों को लेकर के। बिजनेस है तो हम बोलेंगे कि देखो बिजनेस काफी ज्यादा स्पीड तो नहीं पकड़ा हुआ है, लेकिन स्टिल चल रहा है, आपके खर्चे निकल रहे हैं, आपको किसी चीज की कमी नहीं हो रही, राइट। आपके क्लाइंट्स आपके पास आ रहे हैं, अगर रिलेशन है तो चल रहा है, आप अपने रिश्तों में अपनी एनर्जी अपना फोकस काफी लगा रहे हो। ये वाला नाइट मुझे सभी नाइट्स में से सबसे अच्छा लगता है, क्योंकि ये स्लो एंड स्टेडी है, लेकिन ये रुक भी नहीं रहा, ना ही भाग रहा है, इसको कोई जल्दी नहीं पड़ी, ये बड़े आराम से मस्ती में अपना काम कर रहा है, है ना। रिलेशंस है तो आप बोलोगे बड़े कोर्डियल रिलेशंस है, बड़े अच्छे रिलेशंस है आपके, और एक नॉर्मल पेस पे जो रिश्ते चलने चाहिए वो आपकी स्पीड आपके रिश्तों में है, और आप सही डायरेक्शन में भी जा रहे हो। आप जो अपने पार्टनर के लिए कर रहे हो, सोच रहे हो, आप सही दिशा में जा रहे हो, आपके एफर्ट्स सही है। अगर कोई नया रिलेशन के लिए आता है, मैम मेरे को ना एक लड़की की तरफ काफी ज्यादा अट्रैक्शन हो रहा है, अब मैं क्या करूँ, है ना, तो ये नाइट ऑफ कप आ जाता है, तो हम बोलेंगे कि आप उसकी तरफ आप बढ़ो, बढ़ना चाहिए आपको उसकी तरफ, क्योंकि हमें नाइट ऑफ कप क्या बोल रहा है, बढ़ने का कार्ड है, ये चल रहा है वो, कि आपका उसके साथ रिलेशनशिप चल पड़ेगा, राइट, स्टार्ट हो जाएगा रिश्ता। बस इन लोगों को किस चीज का ध्यान रखना होता है नाइट ऑफ कप्स को, कि आपको अपना फोकस, ये कप ना इसने बड़े ध्यान से पकड़ रखा है हाथ में, जैसे स्पेशली कोई कांच की चीज होती है और वो ऐसे हम पकड़ के बड़ा ध्यान से उठा के इधर से उधर रखते हैं ना, तो इस तरह से। और ये दूसरा कप्स का कार्ड है, इमोशंस का कार्ड है ना, तो इमोशंस को बड़े नाइसली प्योरली अगले के इमोशंस को हैंडल करो।
अपने पार्टनर्स की फीलिंग्स को अंडरस्टैंड करो, उनके लिए जो भी आप कर सकते हो अपने लेवल पर वो चीजें करो। तो आप उनको प्यार दो, रिस्पेक्ट दो, अपने अपने आप ये समझो कि ये आपका पार्टनर है, आपको इतने प्यार से उसको पकड़ करके अपने रिश्ते में आगे बढ़ना है, क्योंकि ये रिलेशन है, ये आपका रिलेशन है, राइट। और घोड़ा बोल रहा है कि चल रहा है आराम से। तो आप जैसे अगर कोई बोलता है कि मैम, एक बारी मेरे पास एक क्वेश्चन आया था कि मैम मेरा ना अभी अभी किसी के साथ रिलेशनशिप स्टार्ट हुआ है, लेकिन जो मेरी गर्लफ्रेंड है ना वो मिलती ही नहीं है मुझे। मतलब मैं उसको बोलता रहता हूँ कि चलो मूवी चलते हैं, या वो कोई ना कोई बहाना मार देती है, मिलती नहीं है, तो मेरे को तो नहीं लगता कि मेरे, मेरा और उसका चलेगा आगे करके, है ना। तो मैंने उसको ये वाला कार्ड आया था, मैंने उसको गाइड किया था, देखो तुम जल्दी मत मचाओ, है ना, और अभी तुम अभी बोल रहे हो मेरे को कि रिश्ता स्टार्ट ही हुआ है, तो इस रिश्ते को आपको नॉर्मल पेस पर रखना है। नाइट ऑफ कप बोल रहे हैं अपने रिश्तों को हैंडल करो प्यार से, जल्दी मत मचाओ। जल्दी मचाओगे तो कप छूट जाएगा, है ना। जबरदस्ती करोगे गर्लफ्रेंड से उस बात को लेकर के तू आ नहीं रही है, मिल नहीं रही है करके, तो लड़ाई करोगे, झगड़ा करोगे, एक दूसरे को ब्लॉक करोगे, तो वो भी बंद कर देगी तुम्हें, ब्लॉक कर दे, क्या फायदा। तो बेटर है कि अपने रिश्ते को प्यार से मोहब्बत से चलाते रहो। अब एक कार्ड मेरे पास एक बारी रीडिंग्स में आया था किसी का, सेपरेट रह रहे थे दोनों हस्बैंड वाइफ, तो उन्होंने पूछा कि अ, हमारा ना कुछ भी डाइवोर्स का हो नहीं रहा है, अब हमारी मीटिंग है, हमने जो एक म्यूचुअल लेवल पे मीटिंग रखी है, तो मैम बताइए कि वो मीटिंग कैसी रहेगी, है ना, कि कुछ उसके अंदर कुछ होगा या नहीं होगा। तो नाइट ऑफ कप आया था, मैंने बोला था कि देखिए बिल्कुल सही रहेगी मीटिंग, आप जैसा चाहते हो उस मीटिंग में वैसी सब चीजें हो जाएँगी। क्यों हो जाएँगी? क्योंकि एक तो घोड़े की डायरेक्शन सही है, है ना, कि आपकी जो डिमांड्स होंगी, आप जो उनसे बात करोगे या आपके फैमिली वाले करेंगे वो सही लेवल पे करेंगे, और आपके जो लोग हैं दूसरे साइड के लोग, हो सक वो भी, अब उसके साथ एक और कार्ड भी निकला था, मैंने उनकी साइड के लिए निकाला था, लेकिन आपकी साइड से चीजें बड़े अच्छे लेवल पे जाएँगी। आपको अगर उनकी साइड से कुछ डिमांड्स ऐसी आती है, कुछ आप अपनी रखना, कुछ आप उनकी सुनना, तो ये रिश्ता चल पड़ेगा दोबारा से। तो जो अभी तक रुका हुआ था, मूवमेंट्स नहीं थी आपके रिश्ते में, आपका पैचअप होने के पूरे पूरे चांसेस हैं, क्योंकि यस नो की रीडिंग में भी ये कार्ड मेरे को यस बोल रहा है कि आपका काम हो जाएगा, तो धीरे धीरे चीजें ठीक हो जाएँगी, आपको उनके साथ पैचअप कर लेना चाहिए और आपकी मीटिंग अच्छी रहेगी। तो उनका वही हुआ था, तो थोड़ा सा कुछ इन, इन्होंने मनाया था, थोड़ा कुछ उन्होंने मनाया था, तो रिश्ता इनका दोबारा से ये अपने घर चली गई थी, मतलब।
ठीक है, तो इस तरह से रिश्ता चल पड़ा था। तो किसी भी चीज को लेकर के आप बोल सकते हो कि आपकी चीजें चल पड़ेंगी, चाहे वो रिश्ता है, बिजनेस है, करियर है, हेल्थ है। हेल्थ में भी अभी तक कुछ प्रॉब्लम थी, स्टक थी, तो अब वो ठीक हो जाएगी। हेल्थ फिटनेस की तरफ बढ़ रही है। अब ये दो कार्ड्स, चलो ठीक है, नाइट ऑफ पेंटिकल्स, दोनों के घोड़े हमें दिख रहे हैं फ्यूचर की तरफ बढ़ रहे हैं, तो हमने बोल दिया कि आप सही डायरेक्शन में जा रहे हो। ज्यादा प्रॉब्लम आती है इन दोनों के साथ, नाइट ऑफ स्वॉर्ड और नाइट ऑफ वैंड्स के साथ। अब वो इनके साथ प्रॉब्लम क्यों आती है? क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम, दिक्कत इनकी ये है कि ये सही दिशा में ही नहीं जा रहे। मतलब इन लोगों को कोई किसी ने गलत गाइड कर दिया, किसी ने इनको इनका मुंह गलत साइड पे मोड़ दिया, है ना, तो ये उसी डायरेक्शन में दौड़ रहे हैं। ये अभी चलते चलते रुक गया है इसका घोड़ा, इसकी चीजें स्टक हो गई हैं, लेकिन ये जरूरत से ज्यादा तेजी पकड़े हुए हैं। अब देखो, हम ये हमने कहावत भी सुनी है कि अगर जरूरत से ज्यादा तेज चलोगे तो, है ना, आगे कुआं पीछे खाई वाली बात होती है। आपको स्लो एंड स्टेडी चलना चाहिए, राइट। तो ये बंदा जरूरत से ज्यादा तेजी के चक्कर में ये बंदा गलत डायरेक्शन में जा रहा है। इसको ये सिर्फ घर से निकल पड़ा है, इसने सिर्फ इसको बस ये है कि बस मेरे को ये अचीव करना है, बस मेरे को ये पूरा करना। इसने कोई स्ट्रेटजी नहीं बनाई, इसने कोई प्लानिंग्स नहीं बनाई, इसका एम एक ही है, सिर्फ बस मुझे अचीव करना है, जैसे मर्जी, बाय हुक और बाय क्रुक, सही गलत जो भी हो। अभी इसीलिए हम देख रहे हैं कि पीछे के बादल काफी अग्रेसिव नजर आ रहे हैं, बादल भी अग्रेसिव है इसकी अग्रेसिवनेस के कारण, राइट। अब ये जब कार्ड आपकी रीडिंग में आएगा तो हम पहली चीज तो ये बोलेंगे कि आपकी डायरेक्शन गलत है, आप सही दिशा में नहीं जा रहे हो, सबसे पहली बात तो यही है। दूसरी चीज, जिस चीज के लिए आप निकले हो वो आपका काम नहीं होगा। अब क्यों नहीं होगा भैया? गलत दिशा में ही जा रहे हो तो काम कहाँ ही करोगे, आगे दीवार में ही जाके टकराओगे तुम, ठीक है। जाना था पूरब में, जा रहे हो पश्चिम में, ये बात है। सेकेंडली, अब ये वाले रीडिंग्स के मैं आपको एग्जांपल्स दे देती हूँ थोड़े से। एक बारी मेरे पास किसी ने रीडिंग पूछी थी, उनका जो है काफी टाइम से वो कोई एग्जाम की तैयारी कर रही थी वो लेडी, और उन्होंने मुझसे पूछा कि मैम मेरे को ना ये वाला एग्जाम देना है और ये एग्जाम देने के बाद ना मुझे अब्रॉड कंट्री जाना है, राइट। तो मेरे को बस मेरे मन के अंदर बस यही है कि मेरे को बस किसी भी तरीके से ना ये एग्जाम क्लियर करना है, चाहे जो मर्जी हो जाए, मेरे को एग्जाम क्लियर करना है। और क्योंकि मेरे घर के घर वालों की मेरे से एक्सपेक्टेशंस बहुत ज्यादा है, तो मैं उनकी एक्सपेक्टेशंस को हर्ट नहीं करना चाहती और मैं जाना चाहती हूँ, मुझे बताओ कि भी मैं अ, क्या करूँ, राइट। तो मेरे पास ये नाइट ऑफ स्वॉर्ड आया था, तो मैंने उसको बोला कि देखो जो भी तुम सोच रही हो, जिस दिशा में तुम भागने की कोशिश कर रही हो, सबसे पहले तो वो दिशा, वो तरीका ही गलत है। अगर तुम अब्रॉड जाने की कोशिश कर रही हो, अब्रॉड के लिए हो सकता है कि चलो आपका काम बन जाए, लेकिन फिलहाल की अगर मैं आपकी एनर्जी देखूं कि मुझे एग्जाम क्लियर करना ही है बाय हुक और बाय क्रुक, है ना, तो वो आपका तरीका गलत है, आपका इस बार में एग्जाम क्लियर नहीं होगा। वो क्यों नहीं होगा? क्योंकि वो स्वॉर्ड का कार्ड है। Knight of sword is an obstacle, obstacle है, वो गलत डायरेक्शन में जा रहा है, नहीं होगा। आपको दोबारा से ट्राई, देखो आपके चाहने से नहीं होती हैं चीजें। मुझे बाय हुक और बाय क्रुक करना है क्लियर, तो फिर जाके कर लो, तुम क्या कर सकते हो, ज्यादा से ज्यादा एग्जाम दे के ही आ जाओगे ना, इससे ज्यादा तो कुछ नहीं कर सकते। तो ये बता रहा था उसके दिमाग की तेजी, क्योंकि कार्ड एनर्जी कैच करते हैं, है ना, तो ये उसके दिमाग की तेजी बता रहा था कि ये बहुत ज्यादा जल्दी चीजों को अचीव करना चाहती है, ये बहुत जल्दी सोचती है अभी मैं ये एग्जाम क्लियर कर लूं और उसके बाद मैं बाहर चली जाऊं, मेरी वहां ज-, तो इसके हिसाब से नहीं होंगी चीजें। नाइट, तो नाइट्स कौन होते हैं? यंग, इतनी एनर्जी वाले लोग होते हैं नाइट्स। तो आपकी रीडिंग में जब भी नाइट आएगा ना, आप समझ लेना कि ये इंसान ना फुल ऑफ एनर्जी, इसको ये नहीं पता कि भी मैंने किस दिशा में जाना है, मैंने क्या, बस इसका ये है मैं कि मेरे को ये करना है। ये करना के लिए इसको, इसने स्ट्रेटजी कुछ नहीं बनाई, बस इसको ये पता है कि मैं ये एग्जाम क्लियर कर लूंगी और मैं बाहर। क्या तुम्हें लगता है कि ये एग्जाम क्लियर कर लोगे और तुम बाहर पहुंच जाओगी? तुम्हारी जल्दी से कुछ नहीं होगा। So you are in the wrong direction. पहले तो हम बोलेंगे इसको अपनी स्पीड स्लो करो, थोड़ा धीरे हो जाओ, स्पीड स्लो कर लो अपनी, फिर सोचो कि मुझे क्या करना है। देखो तुम यंग, तुम्हारी एनर्जी बड़ी यंग है क्योंकि वो नाइट की एनर्जी है, तुम्हारा फोकस बहुत ज्यादा है, तुम कर सकते हो अगर तुम सही डायरेक्शन बना लो, अपनी स्ट्रेटजी बना लो, अपनी चीजों को डिसाइड कर लो तो तुम कर लोगे, कर सकते हो। लेकिन right now you are in wrong direction. तो तुम्हें किस चीज की जरूरत है? किसी की गाइडेंस की। तुम्हें जरूरत है सही डायरेक्शन की। अपनी चीजों को प्लान करो, ये हम बोलेंगे। अब जरूरी नहीं है कि आपको ना हर बार यही रीडिंग ही देनी है, कई बार ना कुछ कुछ चीजों में आपको लोगों को पढ़ना पड़ता है, क्योंकि ये देखो भाग रहा है ना, तो किसी किसी रीडिंग में आपको ये बोलना पड़ता है कि आपको चीजों के पीछे पड़ना होगा। वो हम पता है कब बोलेंगे? जब लोग हमारे पास आते हैं और हम दे, हम उनसे पूछते हैं कि आप क्या कर रहे हो। जैसे उसने मुझे बोल दिया कि मैं तो बाय और बाय हुक और क्रुक मेरे को तो करना ही है, तो मैं समझ गई कि ये तो फुल ऑफ एनर्जी है, इसने कुछ सोचा समझा नहीं है, तो नाइट ने मुझे बोल दिया कि ये डायरेक्शनलेस है। अब वहीं पर ही मेरे पास एक और क्लाइंट आता है जो मेरे को ये बोलता है कि मैम मेरे को ना गवर्नमेंट सेक्टर में, उस सेक्टर में मेरा ना एक काम लटका हुआ है, मेरा काम हो नहीं रहा, मैं ना वहां पे दो तीन चक्कर लगाए हैं, मेरा काम नहीं हुआ, पता नहीं मेरा काम होगा या नहीं होगा, मेरे को बताओ होगा या नहीं होगा। अब मैं उसको नहीं बोल सकती कि आप जरूरत से ज्यादा तेजी कर रहे हो, क्यों? क्योंकि उसने मेरे को बोला ही है कि मैंने दो तीन चक्कर लगाए हैं। तो मैंने उसको क्या बोला कि तेजी बढ़ानी होगी, आपको उनके पीछे पड़ना होगा, तब आपका काम होगा। समझ रहे हो? तो ये सारा कुछ डिपेंड होता है क्लाइंट के क्वेश्चन के ऊपर कि क्वेश्चन किस तरह का क्वेश्चन है हमारा। जहां पे बंदा बोल रहा है कि मैं तो बहुत ही ज्यादा तेजी में हूं, मेरे को तो बहुत जल्दी चाहिए, मेरे को ये, तो नाइट हमें बोलता है स्पीड स्लो कर लो, आपकी डायरेक्शन गलत है। जहां पर बंदा बोलता है कि मेरा बहुत इंपॉर्टेंट काम है बस, पर मैं एक दो बारी गया हूं, पता नहीं मेरा हो रहा है, तो नाइट बोल रहा है तेजी बढ़ाओ, पीछे पड़ो उनके, तब काम होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो अल्टीमेटली नाइट ने क्या बोला? नहीं होगा। तो चाहे तो पहली बारी में आप तेजी आपकी ज्यादा है तो नाइट बोल रहा है तेजी घटाओ, तो नहीं होगा। अगर आपकी तेजी है ही नहीं, नाइट बोल रहा है तेजी तो नहीं, तो आंसर is नहीं होगा। तो इस बार में नहीं होगा। उसके साथ ही फिर हम गाइडेंस दे देते हैं क्वेश्चन के अकॉर्डिंग।
क्लियर हो गया? नेक्स्ट आता है नाइट ऑफ वैंड। ये इसकी भी बेचारे की डायरेक्शन गलत है, ये भी गलत दिशा में जा रहा है, उल्टी दिशा में जा रहा है, लेफ्ट की साइड इसका मुंह है, पास्ट में जा रहा है, राइट। इसके अंदर डर है, मन के अंदर भय है इसका। ये बंदा बेशक पॉजिटिव है, ये बंदे के हाथ में वैंड है, ये वैंड का इसका जोश बहुत ज्यादा है इसके अंदर। तो वैंड्स क्या बताते हैं? जोश। तो जोश तो पूरा है, एनर्जी पूरी है, लेकिन एनर्जी पूरी है लेकिन फिर भी डायरेक्शन गलत है। और क्यों गलत है? ये डर रहा है, ये स्टेप नहीं ले रहा, डर के मारे स्टेप नहीं ले रहा ये। अब जो पहले बंदा आया था मेरे पास, है ना, उसने बोला कि मेरे को तो हर हालत में जाना ही है बाहर। दूसरे ने बोला कि मेरे को मेरे काम अटका पड़ा है पर मेरा काम हो नहीं रहा गवर्नमेंट सेक्टर में। आप सोचो गवर्नमेंट सेक्टर में एक बारी चक्कर लगाने पे काम हो जाएगा। तो नाइट ने मेरे को बोला भैया स्पीड बढ़ाओ, है ना, थोड़ा पीछे पड़ो उनके। अब वहीं पर ही अगर नाइट ऑफ वैंड आता है तो हम बोलेंगे कि भैया आप डर रहे हो, आप नहीं बढ़ रहे हो आगे। अब इसके ऊपर मेरे पास एक क्वेश्चन आया था किसी एक क्लाइंट का, वो लड़की को लव मैरिज करनी है, अभी उसकी लव मैरिज हुई नहीं है, अभी कुछ दिन पहले ही उसने मेरे से क्वेश्चन पूछा, कुछ दिन नहीं कुछ महीने, मतलब महीना डेढ़ हो गया तब पूछा था। बोल रही है कि मैम मेरे को लव मैरिज करनी है, तो मेरे को ये बताओ कि मेरे मम्मी डैडी मान जाएंगे या नहीं मानेंगे शादी के लिए। तो नाइट ऑफ वैंड आया था, मैंने उसको बोला कि तुम तो स्टेप ही नहीं ले रही हो, कुछ डर रही हो, तो क्या डर है तुम्हारे मन के अंदर, बात क्यों नहीं कर रही हो घर में? तो उसने बोला मैम आपको कैसे पता चला कि मैं बात नहीं कर रही हूँ, है ना। <laughs> तो मैंने कहा भैया तुम्हारे कार्ड्स बोल रहे हैं तुम डर रही हो, नाइट ऑफ वैंड आया, मेरे को ये बोल रहा है कि तुम, तुम्हें डायरेक्शन नहीं मिल रही, तुम समझ नहीं पा रही हो कि मैं कैसे बात करूं। तो नाइट ऑफ वैंड का घोड़ा जो है वो रुका हुआ है, वो चल नहीं रहा, उसको पता नहीं चल रहा है, उसका नाइट उसको पीछे खींच रहा है डर के मारे कि पता नहीं मैं इस घोड़े को चला पाऊंगा या नहीं, राइट। तो उसके अंदर डर है, हालांकि वो उसको चलाना चाहता है, फोकस्ड है, देखो वैंड भी हाथ में पकड़ी हुई है, पैशन भी है, बट स्टिल डर रहा है। तो मैंने उसको यही बोला कि तुम्हारे अंदर कोई डर है, शायद ये डर है कि मम्मी पापा मना कर देंगे या घर में कलेश हो जाएगा, कोई ना कोई तो होगा। तो बोलती हाँ जी मैम यही बात है, मेरे पापा ना बड़े गुस्से वाले हैं, मेरे को तो ना समझ ही नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं। कई बारी मैं सोचती हूँ अपनी बहन को बता दूं पहले, कई बारी सोचती हूँ चाची को बता दूं, क्या करूं। तो मैंने कहा पहले तो ये मन डर से निकालो, आपको स्टेप तो लेना ही होगा।
फिर बाकी जो कार्ड्स निकले थे उसके हिसाब से मैंने उसको गाइड किया था कि आपको ये करना चाहिए, ये करना चाहिए। तो फिलहाल प्रेजेंट एनर्जी मुझे क्या बता रही है कि आप डर रहे हो, आपके मन में डर है, भय है। तो इस डर को, इस भय को ओवरकम करने की जरूरत है, तभी आप अपनी चीजों को बता पाओगे, शादी की बात कर पाओगे। पापा मानेंगे नहीं मानेंगे उसके लिए अलग कार्ड निकाले थे, लेकिन अभी आपकी एनर्जी यही है कि आप नहीं कर रहे हो। तो हम इसको क्या गाइड करेंगे कि आप जो डर के कारण आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, अपनी एनर्जी को आपने दबा लिया है, तो आपको ये दबानी नहीं है एनर्जी, आपको आगे बढ़ना है। करो, लो स्टेप, देखो स्टेप ही नहीं लोगे तो क्या होगा, क्या होगा। अब ए अगर शादी करनी है तो ऐसा तो है नहीं कि मुंह बंद करके ही शादी कर लोगे, बोलना तो पड़ेगा ही, घर वालों से बात तो करनी पड़ेगी, वो आज नहीं तो कल करनी पड़ेगी, तो कल की बजाय आज करो, है ना। फिर उसके बाद अगले कार्ड देख करके मैंने उसको गाइड किया था जिस तरीके से भी। तो नाइट ऑफ वैंड हमें ये बोलता है कि आप अपने डर पर काबू पाइए, आगे बढ़िए, ये स्टेप लेने का टाइम है, ये डायरेक्शन, गलत डायरेक्शन में जाकर के रुकने का टाइम नहीं है। आपको डायरेक्शन नहीं मिल रही, आपको समझ नहीं आ रहा, तो आपको किसी से बात करनी चाहिए, तभी आपका काम होगा, अदरवाइज नहीं होगा। क्लियर हो गया? सो आई होप कि pages and knights all clear, right? Kings and queens हम कल करेंगे, राइट? तो आज हम थोड़ा सा कुछ और कर लेते हैं। अब नाइट की, सपोज मैं आपको एक क्वेश्चंस दूंगी, कुछ क्वेश्चंस दूंगी मैं आपको, आप उसके ऊपर नाइट्स और पेजेस के ऊपर ही बोलेंगे सिर्फ, राइट? रेडी हो? जैसा मैंने समझाया उसी के हिसाब से आपको नाइट्स और पेजेस के कार्ड्स मैं बोलूंगी कि ये नाइट है, ये पेज है, तो उसके ऊपर आपको बोलना है। सो फर्स्ट क्वेश्चन है, मेरे ब्रदर एक बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं नया, राइट? गार्गी आपके लिए क्वेश्चन है, तो बताओ कि वो उनको बिजनेस करना चाहिए या नहीं चाहिए, या उनका कैसा रहेगा। और कार्ड आता है पेज ऑफ कप।
आपको बिजनेस करना चाहिए और डेफिनेटली करना चाहिए, लेकिन आपको थोड़ा सा एक अच्छी रिसर्च करनी चाहिए, अम, ताकि आप मेच्योरिटी से काम कर सको। आपको ओवर इमोशनल नहीं होना है, भावनाओं में नहीं बहना है। और अम, अ, क्या क्वेश्चन था मैम? अ, मेरे ब्रदर?
उनको बिजनेस करना चाहिए या नहीं करना चाहिए?
हाँ, नहीं करना तो चाहिए, बट संभल के पूरा रिसर्च कर लो। और अ, आपको हर किसी की बात पे एकदम से यकीन नहीं रख करना। अपनी अपनी अ, जैसे कहते हैं ना, फाउंडेशन को मजबूत रखना और ओवर इमोशनल बिल्कुल नहीं होना है।
यही मैं बोल पाऊंगी मैम इसमें फिलहाल तो।
देखो, सबसे पहले तो हम बोलेंगे कि हमें लग रहा है कि आपके ब्रदर बिजनेस को लेकर के, काम को लेकर के डुअल माइंडेड है।
हाँ जी। अच्छा, ब्रदर के साथ डू, अच्छा ब्रदर, ब्रदर के साथ, ओके, मुझे सुनाई नहीं दिया मैम, मुझे ये बस ये सुनाई दिया कि मेरे को बिजनेस करना है या नहीं करना। अच्छा, ब्रदर के साथ करना है, ओके।
नहीं, ब्रदर को बिजनेस करना है ये कोई
ब्रदर को बिजनेस, अच्छा ब्रदर को बिजनेस करना है, अच्छा ठीक है मैम, बताइए प्लीज।
तो उनको करना चाहिए या नहीं चाहिए, है ना।
डुअल माइंडेड है ब्रदर।
तो सबसे पहले हम पेज ऑफ कप का कार्ड आता है तो हम बोलेंगे कि सबसे पहले तो हमें आपके ब्रदर की एनर्जी पेज ऑफ कप की लग रही है।
ओके मैम।
मतलब वो अपनी चीजों के लिए, अपने बिजनेस के लिए जो वो सोच रहे हैं वो करने के लिए हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंट नहीं है।
ठीक है। ठीक। हाँ ठीक है।
क्यों नहीं है? क्योंकि हम देख रहे हैं कि पीछे पानी भी है, इमोशंस को बता रहा है। सेकेंडली, पेजेस इलेवन नंबर के कार्ड्स होते हैं जो कि one plus One two हो जाता है, चंद्रमा की एनर्जी।
moon. मून।
तो सारे के सारे ही कार्ड्स पे चंद्रमा की एनर्जी है, इसीलिए ये लोग अपने काम पूरे नहीं करते, डुअल माइंड हो जाते हैं ना, थोड़े टाइम बाद इनका माइंड चेंज हो जाता है।
हाँ, मूडी हो जाता है। जी जी।
तो हमें नहीं लग रहा है कि आपके ब्रदर इस टाइम पर बिजनेस स्टार्ट करने की एनर्जी में हैं। हालांकि पेज का कार्ड है तो कहीं ना कहीं स्टार्ट करने की सोच रहे हैं, क्योंकि स्टार्टिंग का भी कार्ड है ना ये, स्टार्ट करने की सोच रहे हैं, but he is not confident and sure, sure नहीं है।
हाँ जी। ठीक।
और सेकेंडली वो शायद कुछ ना कुछ किसी चीज की वेट भी कर रहे हैं, क्योंकि हम देख रहे हैं ना कि पेज के कप में से मछली निकल रही है, तो किसी मैसेज की वेट कर रहे हैं, किसी चीज की उम्मीद कर रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं, है ना।
हो सकता है वो फाइनेंशियल मदद मिल जाए इसकी कि भाई मैं ताकि अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकूं।
हाँ
ओके।
हाँ, तो किसी चीज का इंतजार कर रहे हैं, तो अभी हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंट नहीं है।
नहीं है, अच्छा।
तो फ्यूचर में कर पाएंगे या नहीं, अगले महीने या उससे अगले महीने के लिए फिर एक और कार्ड निकाल लेंगे, देख लेंगे वो कार्ड क्या बोल रहा है, या इस कार्ड के ऊपर ही आप एक क्लैरिफायर कार्ड निकाल सकते हो।
ठीक है मैम।
क्लैरिफायर निकाल के आपको अच्छे से समझ आ जाएगा कि
मैम एक चीज, जो कप पकड़ा है ना इन्होंने, पेज ऑफ कप्स ने जो कप पकड़ा हुआ है, उसका मतलब क्या वेटिंग होता है? वेट करना होता है उसका मतलब?
इंतजार, किसी मैसेज का इंतजार करना
अच्छा, मैसेज का इंतजार, अच्छा ठीक है। मतलब वो ऑफर देना नहीं है, वो वेट कर रहा है किसी के लिए, अच्छा।
कि कोई मेरे पास ऑफर आएगा, क्योंकि मछली कप में से बाहर निकल रही है ना, कि कुछ उसकी साइड आएगा।
ओ, उसकी तरफ है, उसकी साइड आएगा, ठीक ठीक ठीक, मुझे लगा वो देगा, ठीक है ठीक है मैम, ओके।
हाँ हाँ, नहीं, उसकी साइड कुछ आएगा तभी वो चीजें स्टार्ट करेगा।
उसकी साइड, ठीक है मैम, ओके।
ठीक है, तो अभी वो हंड्रेड परसेंट उसकी नहीं लग रहे हैं। लेकिन अगर पेज ऑफ वैंड आता है तो क्या बोलोगे?
कॉन्फिडेंस, उत्साहित है बहुत ज्यादा, वो बिल्कुल कॉन्फिडेंट तो पूरा है, पूरा कॉन्फिडेंट है, लेकिन आ, पता नहीं मैम वो बचकाना तो होगा ही दिमाग से, कहीं ज्यादा पैसे ना खर्च कर दे या उसे पता होगा कि कहाँ पे लगाना है।
हाँ, नहीं, वो ओवर कॉन्फिडेंट है, बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट है, उसने पूरे अपना एम बना रखा है कि मेरे को तो ये बिजनेस करना ही करना, लेकिन अब ये करेगा या नहीं करेगा ये अगला कार्ड बताए।
तैयार कर, करना ही है। वो श्योर नहीं, हाँ वो क्लैरिफाई कार्ड आपने जो बताया वो निकाल के बताया।
श्योर नहीं। हाँ, क्लैरिफायर एक कार्ड निकाल लो, क्लैरिफायर से, क्लैरिफायर निकालने से ना ये फायदा होता है कि हमें पता चल जाता है कि ये वाला जो पेज या कोई नाइट का कार्ड जो कोर्ट कार्ड आया है वो हमें क्या बताने की कोशिश कर रहा है कि ये काम करेगा या नहीं करेगा।
हाँ जी
तो क्लैरिफायर निकाल लेना जरूरी होता है।
ठीक है मैम। ओके ओके ठीक है मैम।
ठीक है।
ओके ठीक है।
और पेज ऑफ पेंटिकल्स नेहा क्या बोलेगा?
मैम पेज ऑफ पेंटिकल्स ये बोलेगा कि वो बहुत ही ज्यादा स्लो हो गया है और वो अपने एंड से जो है वो अ, उतनी ज्यादा प्रोग्रेस नहीं कर रहा है।
हम्म। हम्म। हाँ, तो जो Energy, जो एक्शन, जो चीजें करनी चाहिए वो नहीं एफर्ट्स लगा रहा, हालाँकि उसका फोकस है कि मैं उसको बिजनेस करना है, लेकिन उसकी स्पीड है ना बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए वो इतनी ज्यादा नहीं है, काफी स्लो है वो।
और अ, अभी अभी भी अब हाँ हाँ यस मैम, और मैम वो डिसीजन में भी उसकी इमेच्योरिटी रिफ्लेक्ट कर रही है, तो वो जो भी चीज करेगा वो इमेच्योरिटी के साथ करेगा और जो वो डिसीजन भी लेगा वो सोच समझ के नहीं ले पाएगा।
हम्म। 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 इमेच्योरिटी वाला डिसीजन नहीं, अभी सोच समझ वो ज्यादा ही रहा है ना, कुछ इतना ज्यादा सोच रहा है कि वो बस स्टार्ट ही नहीं कर पा रहा उसको।
हम्म।
क्योंकि ऐसा होता है ना कि अब आप एक चीज के ऊपर ज्यादा ही सोचते हो ना, फिर बाद में आप डुअल माइंड हो जाते हो,
हाँ यस। हम्म।
है ना, कि ये करूँ कि ना करूँ। तो वो इतना ही ज्यादा सोच रहा है, इतना ही ज्यादा उसको देख रहा है कि वो एक्शन ही नहीं ले पा रहा है। तो उसका क्विक काम करने का भी, हाँ ठीक है, वो स्टार्ट करना चाहता है, मन में है उसके, लेकिन उस हिसाब से उसके एक्शंस नहीं है।
Yes ma'am. Yes ma'am.
तो अगर आ, हाँ जी आप बताइए सारिका, अगर वो पेज ऑफ स्वॉर्ड आता है तो? आपका म्यूट है।
हाँ, अगर पेज ऑफ सॉर्ड आ जाता है तो मतलब उसको काम की ना बहुत ज्यादा मतलब कि अ, बहुत ज्यादा एक्सेस में उस काम के बारे में सोच रहा है और उसे उस काम की करने की बहुत ज्यादा जल्दी है, क्योंकि सॉर्ड जो होते हैं वो जल्दी जल्दी काम करते, मतलब दिमाग ज्यादा चला रहा है उस काम में, जबकि वो कर नहीं पाएगा।
एक दिमाग तो चला रहा है लेकिन ऑब्स्टेकल भी है ना।
हाँ, वो कर भी नहीं पाएगा काम, पर वो पर, पर उसे कॉन्फिडेंस है, ओवर कॉन्फिडेंस है कि वो कर लेगा, पर वो नहीं हो पाएगा काम, चाहे वो कितनी भी कोशिश कर ले।
अभी क्या है कि वो एक तो बहुत ज्यादा उस चीज के ऊपर रिसर्च कर रहा है, इंफॉर्मेशन इकट्ठी कर रहा है।
इंफॉर्मेशन इकट्ठी कर रहा है, हाँ।
हाँ, लेकिन स्टिल उसके जो बात करने का तरीका है, शायद जिस हिसाब से वो काम करने इंफॉर्मेशन इकट्ठी कर रहा है, तो कहीं ना कहीं ऑब्स्टेकल जो आ रही है ना उसका बिजनेस स्टार्ट होने में, तो कहीं ना कहीं उसके अपने खुद के थॉट्स और वे ऑफ कम्युनिकेशन में दिक्कत है, इसीलिए वो बिजनेस अभी स्टार्ट नहीं कर पा रहा है।
नहीं कर पा रहा है, ठीक है।
हाँ, तो अभी नियर फ्यूचर ऑफ एक और क्लैरिफायर निक, निकाल लेंगे। और पेज ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी जो होती है ना, वो कम से कम एक साल की होती है। तो एक साल ना ये बंदा डुअल माइंड रहेगा, थोड़ा इसका कम्युनिकेशन भी अच्छा नहीं रहेगा, तो ये विचार तो काफी बनाएगा कि हाँ मैं अभी करूँगा अभी करूँगा, लेकिन वो कर नहीं पाएगा, इंफॉर्मेशन ही इकट्ठी करता रहेगा, क्योंकि नो का कार्ड है ना ये।
एक साल। हम्म। नो का कार्ड।
ठीक है, हाँ जी।
मैम, मैम सारे पेजेस में एक साल का टाइम हम काउंट करते हैं।
क्योंकि ना माइनर कार्ड हमें एक साल का टाइम पीरियड बताते हैं, पेजेस वैसे हमें दस महीने बताते हैं।
ओके।
दस ग्यारह बारह नहीं, आ, बारह ग्यारह दस नौ, नौ महीने बताते हैं। तो नौ महीने पेजेस के, दस महीने नाइट्स के, ग्यारह महीने आपके क्वींस के, बारह महीने आपके किंग्स के। तो ऑल टुगेदर आप अ, बोल सकते हो एक साल का टाइम पीरियड हमारे माइनर कार्ड्स बताते हैं।
किंग के। ओके।
ठीक।
मैम इसमें हम सूट को नहीं देखेंगे, जैसे स्वॉर्ड है, वॉन्ड्स है, पेंटिकल्स या कप्स है, उनके अकॉर्डिंग हम टाइमिंग नहीं लेंगे।
जब हम टाइम की क्लास करेंगे ना उसमें बताऊँगी, टाइम की क्लास भी है हमारी इसके अंदर ना।
जी मैम।
ठीक है ना। ऑल Together जब आप रीडिंग कर रहे हो ना तो आप बोल सकते हो कि जैसे हम एग्जैक्टली तो कुछ नहीं होता, क्योंकि ये कार्ड्स हमें जस्ट एक आइडिया दे रहे होते हैं, गाइडेंस दे रहे होते हैं ना।
Yes.
तो आप बोल सकते हो कि आठ दस महीने आपकी थोड़ी ऑब्स्टेकल रहेगी, या फिर जैसे पेज ऑफ बैंड आया तो आठ दस महीने आप थोड़ा ज्यादा ही एनर्जी में रहोगे बिजनेस में, फोकस बनाओ बनाने की कोशिश तो करोगे लेकिन उसको पूरा नहीं करोगे। तो आपको हम ये गाइडेंस देते हैं कि इन केस अगर आपका बिजनेस स्टार्ट हो जाता है तो आप उसमें मन लगा करके काम करना। आप फिर ऐसा नहीं है कि पापा आ रहे हैं ऑफिस में तो पापा को हैंड ओवर कर दिया तो हाँ, ये हमें आपको तो यही दिख रहा है कि आप इसमें से निकल जाओगे बाद में, या तो जूनियर्स काम कर रहे हैं या घर वाले काम कर रहे हैं, बिजनेस आपने शुरू किया था, है ना। तो ये इस तरह से नहीं होना चाहिए। तो इसके ऊपर क्लैरिफायर निकाल करके एक और अच्छे से बता सकते हैं।
Yes ma'am.
ठीक है, चलिए आ, नाइट्स के पढ़ लेते हैं एक बार।
Yes ma'am.
मेरी शादी नहीं हो रही है, बताओ मेरी शादी होगी या नहीं होगी। Knight of pentacles, Rekha ji.
नहीं होगी मैम शादी।
हम्म, कब तक?
अभी शादी के लिए सिचुएशन ठीक नहीं है।
हाँ, अभी आप एफर्ट्स करोगे तो भी नहीं होगी, क्योंकि अभी आपका टाइम साथ नहीं दे रहा है।
हम्म, तो नहीं।
तो आठ दस महीने तो हमें नहीं लग रहा है, इस साल में तो नहीं लग रहा शादी। ठीक है।
हाँ।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइट ऑफ कप्स। और मेरा क्वेश्चन है, क्या मुझे गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगी? हाँ जी।
यस।
अ, और कौन है? आप बताइए रितिका।
यस मैम, टाइम स्टार्ट हो चुका है और लेकिन अभी थोड़ा मतलब धीरे धीरे चलोगे आप, क्योंकि आप स्टार्टिंग कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर समय जो है वो स्टार्ट हो चुका है, लेकिन इतना फास्ट नहीं है, थोड़ा टाइम लग जाएगा।
हाँ हाँ, पर स्टार्ट हो चुका है।
हाँ जी।
आपके गवर्नमेंट जॉब्स के पूरे चांसेस हैं, आपको मिलेगी। आप एफर्ट्स करो, अपना फोकस नहीं गंवाना, मिल जाएगी आप।
राइट।
ठीक है।
राइट।
वर्षा, आप बताइए, बिजनेस में इस टाइम पे क्या चल रहा है? बिजनेस के बारे में जानना है मुझे। Knight of sword. वर्षा जी आप हैं?
हाँ जी। हाँ जी मैम।
हाँ जी, नाइट ऑफ स्वॉर्ड में बताइए।
हाँ जी, नाइट ऑफ सॉर्ड्स में मैम ये है कि आपका बिजनेस तो चल रहा है धीरे धीरे, आप ठीक काम कर रहे हो और ठीक दिशा।
धीरे नहीं चल रहा, बहुत फास्ट चलाने की कोशिश कर रहे
अच्छा सॉरी, फास्ट जाने की कोशिश कर रहा है, तो आप थोड़ा अपनी स्पीड को थोड़ा स्लो करिए।
हम्म।
अ, और आपका काम थोड़ा ठीक चल जाएगा तो।
देखो, बिजनेस को ना आप इस टाइम पे बिना सोचे समझे कर रहे हो।
गलत डायरेक्शन में।
बिना सोचे समझे करने की वजह से आप अपने बिजनेस के लिए जो सही चीजें करनी चाहिए उनको मिस कर रहे हो, उनको नहीं कर रहे हो। क्यों? क्योंकि आपको मेंटल क्लैरिटी नहीं हो रही है कि मेरे को इसमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, क्योंकि स्वॉर्ड्स मेंटल क्लैरिटी के भी कार्ड्स है ना। तो मेंटल क्लैरिटी नहीं हो रही आपको, गलत डायरेक्शन में जा रहे हो। तो हम, मुझे लगता है कि आपको किसी एक्सपर्ट की सलाह लेनी ले लेनी चाहिए, क्योंकि बारह नंबर कार्ड है, तीन नंबर की एनर्जी बन जाती है जुपिटर। तो जुपिटर बोलता है एक्सपर्ट की सलाह लीजिए।
ओके।
एक्सपर्ट मतलब, है ना, तो अगर उनकी गाइडेंस से चलते हो तो वो आपको सही गाइड करेंगे और आपकी डायरेक्शन सही होगी और आप अपने काम को सही ढंग से कर पाएँगे।
जी जी। हम्म जी।
हाँ जी गार्गी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेरा बेटा अब्रॉड कंट्री में गया हुआ है, उसको ना अभी जॉब नहीं मिल रही वहाँ पे, तो नाइट ऑफ वैंड्स आया है, बताइए क्या उसको जॉब कर पाएगा या उसका कैसा रहेगा वहाँ पे?
मैम अ, आपके बेटे को इसलिए मतलब नो, उनको इसलिए नहीं लग रही है क्योंकि वो शायद अ, ट्राई नहीं कर रहे या डर रहे हैं वो अप्लाई करने से, और अ, अगर वो ट्राई करेंगे तो लग जाएगी, लेकिन वो कर ही नहीं रहे हैं ट्राई। उस जिस जिस मेहनत से उनको ट्राई करनी चाहिए तो उस उस मेहनत से काम नहीं कर रहे हैं वो। कहीं ना कहीं उनके मन में कोई डर है, इंटरव्यूज वगैरह में उनका रह जाता है, अ, या कहीं कोई काम अटक जाता है उनका, क्योंकि हाँ जी।
हाँ बिल्कुल, हो सकता है कि उन्होंने ट्राई किया हो, उनका नहीं लगा तो उनके मन में ये डर बैठ गया कि अब मैं जाऊंगा तो मेरे को जॉब मिलेगी नहीं, है ना।
हाँ
तो नहीं मि- नहीं मिलेगी करके डर बैठने के कारण वो अभी अपने एंड से पूरी कोशिश भी नहीं कर रहे हैं।
हाँ जी।
तो आपको ना उनको थोड़ा मोटिवेट करना होगा कि आप मदर हैं उनकी, आप ही उनकी गाइड बनिए, आप ही उनके मेंटोर बनिए, उनको गाइड कीजिए कि वो थोड़ा अपने डर से निकलें, सही डायरेक्शन में जाएं, तो वो कर पाएंगे।
जी जी। हम्म। हम्म।
राइट।
ओके मैम। मैम मेरा ना एक क्वेश्चन है, जो ये COURT CARDS होते हैं, इन ये क्या जैसे लोग बिजनेस या जॉब के लिए या रिश्तों में भी कई बार अनएथिकल होते हैं, गलत काम करते हैं, तो क्या मैम COURT CARDS से ये भी पता चलता है, जैसे ये जो अ, कौन सा था हमारा नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स, कि कुछ लोग गलत काम भी कर रहे हैं, गलत क्योंकि उल्टी दिशा में घोड़ा दौड़ रहा है और वो गलत अ, ऐ- ऐसे भी दिख।
हाँ, अगर वो काम काम के लिए आता है, बिजनेस के लिए, क्योंकि ना नेगेटिव नहीं है, ऐसा नहीं बोल सकते हम कि वो नेगेटिव काम कर रहे हैं कोई, है ना।
जी जी।
उनकी बस डायरेक्शन गलत है। सही।
डायरेक्शन गलत है मान एक तो डायरेक्शन मैम ये भी, जैसे मान लीजिए किसी का आ, गलत अफेयर है, बाहर गलत काम कर रहे हैं, सो उस केस में भी नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स कई बार आ सकता है। आप हमें पता चल बता सकता है कि आप गलत रिश्ते में हैं, आप जहाँ बढ़ना चाह रहे हैं गलत जगह बढ़ रहे हैं, अपने परिवार में नहीं बढ़ रहे, गलत जगह जा रहे हैं।
हम वो हाँ, हाँ तो हाँ हाँ, बोल सकते हो आप, क्योंकि अ, ये इसकी डायरेक्शन ही गलत है, इसका मेंटल क्लैरिटी नहीं है।
ओके।
इसको ऐसा लग रहा है कि शायद जो चीज मेरे को बाहर मिल रही है वो मेरे को घर में नहीं मिल सकती, है ना। तो इस वजह से वो प्यार, वो चीजें वो गलत जगह से ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो गलत डायरेक्शन में चलेगा।
ठीक है। ठीक, थैंक यू.
ये बोल सकते हैं।
ओके.
ठीक है, चलिए आज हमने थोड़ा लंबा ही खींच दिया।
धन्यवाद।
कल मैं ना थोड़ा जल्दी का कवर, और मैं कल ना आधा एक घंटे की क्लास लेने के बाद ना पाँच सात मिनट का ब्रेक लूंगी थोड़ा ना, जैसे आप भी पानी वानी पी लो थोड़ा, आज ऐसे हो गया तो अ, कल फिर मिलते हैं हम लोग, आगे करेंगे।
वही तो। शॉर्ट। बिल्कुल। कोई नहीं।
राइट।
ठीक है मैम।
हाँ,
बिल्कुल।
Yes ma'am.
बहुत अच्छी क्लास थी।
वैसे चार बजे तक था था टाइम, बट लेकिन स्टिल आज लगातार कर लिए तो <laughs> आज हम हाँ।
हाँ जी। हाँ जी। कोई नहीं मैम, मेन तो ये आपने इतने अच्छे से करा दिया, हमें मीनिंग समझ में आ गए, कोई जरूरी थोड़ी है फिर कितनी लंबी लेनी है, आपने तो एक साथ ही बहुत कुछ बता दिया सच में।
Yes ma'am.
तो बहुत अच्छी रही क्लास तो।
हाँ जी।
क्लियर, डाउट क्लियर हो गया।
मैम जो भी जो भी प्रॉब्लम्स थे ना, जो भी ऐसा समझ में नहीं आता था ना, आप पूरा।